इन शॉर्ट नोट्स को आप यहां पे देखेंगे तो आपका सारा रिवीजन भी हो जाएगा। एक का बेनिफिट है, दूसरे को कोई नुकसान नहीं, कोई फायदा नहीं, जीरो। ये जो टेंटिकल्स हैं, बाहर नुकीला पार्ट है, ये थोड़ा बहुत तो खाना कैप्चर कर लेता है समुद्र में से, बाकी का खाना कौन लाएगा? वो अपना बढ़िया साइड में से खाना लाता है, बैठ जाता है, एक साइड में से खाना लाता है, बैठ जाता है। अब व्हेल को कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा। मैं बात कर रहा हूं ऐसे रीजन की जहां पे रेनफॉल की कमी है। एक दिन ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ ऊपर आई, जब ये ऊपर आई एक्सपोज हो गया किसके लिए? सन के सामने, वापस क्या हो जाएगा? Erosion. A big hello to everyone and welcome to PW Only IAS. So in the previous lecture for basics of ecology and ecosystem हमने डिस्कस किया कि आखिर ecosystem है क्या, what exactly is ecology और इसका डिफरेंस क्या है environment के साथ। और उसके साथ साथ हमने बहुत सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स जाने, जैसे कि फूड चेन क्या होती है, फूड वेब और फूड चेन में क्या डिफरेंस है, what is the another way to represent this entire idea that is ecological pyramid. फिर उसके बाद एक लास्ट कॉन्सेप्ट हमने पढ़ा था, that was biomagnification. आज के इस लेक्चर में हम कंप्लीट करेंगे biotic interaction, biogeochemical cycle, ecological succession और उसके साथ देखेंगे कुछ वेरियस अडेप्टेशन मैकेनिज्म्स, जिससे हमारा ये Chapter 1 कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं और डिस्कस करते हैं इन इंटरेक्शंस को। For this interaction method what I have done is, मैंने आपके लिए एक छोटे से शॉर्ट नोट्स बनाए हैं। इन शॉर्ट नोट्स को आप यहां पे देखेंगे तो आपका सारा रिवीजन भी हो जाएगा। सबसे पहले समझते हैं ये बायोटिक इंटरेक्शंस होते क्या हैं। देखिए, जब भी आप किसी भी ecosystem को देखेंगे तो उस ecosystem में बहुत सारे ऑर्गेनिज्म सर्वाइव करते हैं and every organism is interacting with one another, because in the previous class also I told you कोई भी ऑर्गेनिज्म बिना इंटरेक्शन के सर्वाइव नहीं कर सकता, चाहे वो चाहे वो कोई भी क्यों ना हो। अगर आप खुद को भी देखें तो आप भी किसी ना किसी मैटर से, किसी ना किसी भी मैनर से, किसी ना किसी तरीके से हर जगह पे इंटरेक्शन करते आ रहे हैं बहुत सारे ऑर्गेनिजम्स के साथ। ऐसे ही इन ऑर्गेनिजम्स के इंटरेक्शंस को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से क्लासिफाई किया जाता है, जिसे हम बायोटिक इंटरेक्शन के नाम से जानते हैं। As the name itself suggest कि ये बायोटिक इंटरेक्शन है, यानी कि जो दो ऑर्गेनिजम्स हैं वो आपस में क्या करने वाले हैं, इंटरेक्ट करने वाले हैं। बट इनका जो इंटरेक्शन होगा वो किस तरीके का होगा, that is something we are going to talk about. इस इंटरेक्शन को क्लासिफाई किया जाता है mutualism, symbiosis, protocooperation, commensalism, predation, parasitism, competition, amensalism और एलिलोपैथी के रूप में। बड़े सारे इंटरेक्शंस हैं। इन इंटरेक्शन का पहला क्लासिफिकेशन होता है कि कुछ इंटरेक्शंस होते हैं जिनको हम पॉजिटिव इंटरेक्शंस के रूप में देखते हैं, यानी कि जिससे एक ऑर्गेनिज्म का बेनिफिट होता है और दूसरे को या तो बेनिफिट होता है या कोई नुकसान नहीं होता।
दूसरे तरीके के इंटरेक्शन को हम नेगेटिव इंटरेक्शन कहते हैं, जिसमें एक ऑर्गेनिज्म का नुकसान होगा, दूसरे का या तो नुकसान होगा या कोई, कोई नुकसान नहीं, कोई बेनिफिट नहीं। इस तरीके के इंटरेक्शन को हम नेगेटिव इंटरेक्शन के नाम से जानते हैं। जो सबसे पहला इंटरेक्शन जिसकी बात हम अभी करने वाले हैं, that is what we call as mutualism. जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, म्यूचुअलिज्म। म्यूचुअलिज्म का मतलब क्या है? यानी कि अगर मान लो कोई दो ऑर्गेनिजम्स हैं ए एंड बी, ये दोनों इस तरीके से एक दूसरे के साथ इंटरेक्ट कर रहे हैं कि दोनों एक दूसरे को बेनिफिट करें। इनका जो रिलेशन है वो म्यूचुअलिस्टिक रिलेशन है। अब इस म्यूचुअलिस्टिक रिलेशन के अंदर दोनों एक दूसरे के सर्वाइवल के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, दोनों एक दूसरे के सर्वाइवल को हेल्प कर रहे हैं, यही म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप होता है। बट इस म्यूचुअलिज्म को आगे दो भागों में डिवाइड किया जाता है। पहला जो म्यूचुअलिस्टिक रिलेशनशिप है इसको आप बोलते हैं protocooperation and second relation is termed as symbiotism. अब ये दोनों रिलेशन क्या है और इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है, लेट्स अंडरस्टैंड। देखिए, <clears throat> मैंने बोला कि म्यूचुअलिज्म में दो ऑर्गेनिजम्स जब आपस में इंटरैक्ट करते हैं तब दोनों एक दूसरे को बेनिफिट करने की कोशिश करते हैं। जब भी हम बेनिफिट की बात करेंगे तब हम उसे इंडिकेट करेंगे, तब हम उसे इंडिकेट करेंगे एक सिंबल से, दैट इज प्लस। अगर वो दोनों बेनिफिट कर रहे हैं then it is plus plus, दोनों एक दूसरे को हार्म कर रहे हैं दैट इज माइनस माइनस। एक बेनिफिट हो रहा है, एक का नुकसान हो रहा है, प्लस माइनस। एक का बेनिफिट है, दूसरे को कोई नुकसान नहीं, कोई फायदा नहीं, जीरो। एक का नुकसान हो रहा है, दूसरे का कोई नुकसान नहीं, कोई बेनिफिट नहीं, नेगेटिव जीरो। इस तरीके से इन्हें क्या किया जाता है, इंडिकेट किया जाता है। So let's come back here and decide what exactly mutualism is. Mutualism में दोनों अगर एक दूसरे को बेनिफिट करते हैं तो इसे हम प्लस प्लस की संज्ञा देते हैं। इसके आगे क्लासिफिकेशन क्या है, प्रोटोकोऑपरेशन। प्रोटोकोऑपरेशन का मतलब मान लीजिए देयर इज अ फ्लावर, कोई एक फ्लावर है, इस फ्लावर के ऊपर कोई एक हनी बी आता है। अब हनी बी आया तब इसको इस फ्लावर से क्या मिला, खाना मिला, और इस हनी बी ने इस फ्लावर के रिप्रोडक्टिव सक्सेस के अंदर एक बहुत बड़ा रोल प्ले किया, यानी कि वो इस पोलन ग्रेन्स को, पोलन ग्रेन्स को ले जाएगा और दूसरे फ्लावर में जाके छोड़ देगा। इससे इस प्लांट का रिप्रोडक्टिव सक्सेस हुआ और हनी बी को खाना मिल गया, यानी कि दोनों एक दूसरे पे निर्भर हैं, दोनों को ही बेनिफिट हो रहा है। This is what we call as mutualism. Example से थोड़ा ज्यादा जल्दी समझ भी आता है। अब यहां पे प्रॉब्लम क्या है, अगर मैं बोलूं कि क्या हनी बी अपने जीवन के सर्वाइवल के लिए सिर्फ इसी प्लांट पे, इसी फ्लावर पे निर्भर करती है? नहीं। और क्या ये फ्लावर अपने रिप्रोडक्टिव सक्सेस के लिए सिर्फ हनी बी पे निर्भर करता है? नहीं। अगर मान लो विंड्स चल पड़ी और इन हवाओं के कारण इसके सीड्स डिस्पर्स हो गए, पोलन्स डिस्पर्स हो गए, तो भी तो रिप्रोडक्टिव सक्सेस अचीव हो जाएगी। इसका मतलब यह है ये दोनों एक दूसरे को हेल्प तो करते हैं, बट इन दोनों ने एक दूसरे के साथ रहने की, यानी कि साथ में जीने मरने की कस्में नहीं खाई हैं। ये दोनों एक दूसरे के बिना भी सर्वाइव कर सकते हैं, बट जब तक है साथ में एक दूसरे की मदद करेंगे। यानी कि ये कोऑपरेट तो कर रहे हैं, बट एकदम एक्सट्रीम लेवल ऑफ कोऑपरेशन नहीं है, प्रोटो लेवल ऑफ कोऑपरेशन है। इसे बोला जाता है प्रोटो कोऑपरेशन। भले ही इसमें प्लस प्लस है, दोनों बेनिफिट आउट हो रहे हैं, बट दोनों एक दूसरे के बिना अपने काम को कर सकते हैं, साथ में जिंदा रहने की और साथ में जिंदा मरने की कस्में नहीं खाई हैं। अब आता है सिम्बॉइज्म। सिम्बायोटिक रिलेशन क्या होता है? <clears throat> यह भी आप सब लोग वाकिफ होंगे इस वर्ड से। सिम्बायोटिक का मतलब होता है जब दो लोग कोऑपरेट करते हैं और एक दूसरे के सर्वाइवल के रेट को इंक्रीज करते हैं। यहां पे मैं आपको एग्जांपल देना चाहता हूं कोरल पॉलिप्स और उसके साथ-साथ कोरल पॉलिप्स, उसके साथ-साथ एक एल्गी जिसे आप जूजेंथेला के नाम से जानते हैं। अब जूजेंथेला और कोरल पॉलिप्स में क्या रिलेशन है? देखिए, कोरल पॉलिप्स क्या होते हैं? छोटे-छोटे, छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स हैं जो कि, जो कि समुद्र में किसी सरफेस के ऊपर ग्रो करना स्टार्ट करते हैं। बट कोरल पॉलिप्स के साथ समस्या यह है कि ये मूव नहीं कर सकते, ये मूव नहीं कर सकते। इनकी शेप जो होती है, मान लो ये सरफेस है, इनकी जो स्ट्रक्चर है वो इस तरीके से आपको कोरल की, कोरल की स्ट्रक्चर दिखाई देगी। अब ये यहां पे सरफेस के साथ अटैच्ड है, मूव नहीं कर सकते। अगर मूव नहीं कर सकते तो खाना कहां से लाएंगे? अब यहां पे जो इनके टेंटिकल्स हैं, ये जो टेंटिकल्स हैं, बाहर नुकीला पार्ट है, ये थोड़ा बहुत तो खाना कैप्चर कर लेता है समुद्र में से, बाकी का खाना कौन लाएगा? इसके लिए इनको जरूरत पड़ती है एक एल्गी की। Zooxanthella is an algae. Algae का मतलब ये क्या करेगा? फोटोसिंथेसिस करेगा। ये करेगा फोटोसिंथेसिस और खाना बनाएगा किसके लिए? इस, इस कोरल पॉलिप के लिए। बट फिर कोरल पॉलिप ने इन रिटर्न इस जूजेंथेला को क्या दिया? कोरल पॉलिप कहता है कि जब भी, जब भी मेरा एक्सक्रीटा होगा, जब भी ये एक्सक्रीट आउट करेंगे तो इनके चारों ओर एक स्केलेटन डेवलप होता है, और वो स्केलेटन किसका होता है? कैल्शियम कार्बोनेट का। अब ये कैल्शियम कार्बोनेट का जो स्केलेटन होता है ये इस एल्गी को क्या प्रोवाइड करता है? शेल्टर। तो अब देखो, एक प्रोवाइड कर रहा है फूड, एक प्रोवाइड कर रहा है शेल्टर। तो दोनों आपस में सिम्बायोटिक रिलेशनशिप में है, दोनों एक दूसरे के साथ एक दूसरे के सर्वाइवल को इंक्रीज करते हैं। मान लो किसी कारणवश, मान लो किसी कारणवश ये एल्गी इससे बाहर चली जाती है, तो क्या इस कोरल पॉलिप को कुछ खाने को मिलेगा? नहीं मिलेगा। क्या एल्गी खुद सर्वाइव कर पाएगी, उसे शेल्टर मिलेगा? नहीं मिल पाएगा। इस वजह से इन दोनों का रिलेशन एक दूसरे के साथ सिम्बायोटिक रिलेशन देखा जाता है। ये होता है सिम्बायोटिक रिलेशन, जहां पे दोनों ने एक दूसरे के साथ जीने मरने की कस्में खाई हैं। ऐसे ही याद रखना है, this is extreme level of cooperation. यहां पे थोड़ा प्राइमरी लेवल ऑफ कोऑपरेशन है, जहां पे कोऑपरेट तो कर रहे हैं बट एक दूसरे के बिना भी जिंदा रह सकते हैं और जो काम कर रहे हैं वो कर सकते हैं। This is what we call as mutualism as well as proto cooperation. फिर आ जाएं अगले स्टेप पे, दैट इज कमेंसलिज्म। इसके अंदर आपको बहुत सारे एग्जाम्पल्स भी दिखेंगे और ये बहुत सारी टेबल्स लिखी हुई है, बट इसको मैं बहुत आसानी से आपको यहां पे इस पूरे, अ, चार्ट के माध्यम से समझा सकता हूं, जो कि बहुत क्लियर आपको दिख रहा होगा कि प्रोटो कोऑपरेशन के अंदर पोलिनेटर और प्लांट, प्रोटो कोऑपरेशन के अंदर पोलिनेटर और प्लांट जो है वो दोनों एक दूसरे को क्या करते हैं, एक दूसरे को मदद करते हैं, बट वो प्राइमरी लेवल ऑफ कोऑपरेशन है। जबकि सिम्बायोसिस के अंदर कोरल और जूजेंथेला का एग्जाम्पल आपको दिखाई देगा। सेकेंड स्टेप आता है कमेंसलिज्म। अब ये कमेंसलिज्म क्या होता है? कमेंसलिज्म का मतलब है जब भी, कमेंसलिज्म का मतलब ये होता है जब भी अगर मान लो एक दो ऑर्गेनिज्म है जो इंटरैक्ट कर रहे हैं, one is getting benefited and another is having no harm and no benefit at all, then it is termed as commensalism. इसका सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल मैं आपको समझाना चाहता हूं, वो क्या है। जब आप ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की बात करते हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट के अंदर होता यह है कि सारे के सारे ट्रीज के बीच में, सारे ट्रीज के बीच में, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मतलब अमेजन के जंगल, वहां पे ट्रीज की जो हाइट होती है वो बहुत बड़ी होती है, उनके बीच में कंपटीशन होता है। वो कंपटीशन होता है सनलाइट को लेकर, क्योंकि अगर इनकी ट्री की कैनोपी बहुत डेंस है तो वो सनलाइट को नीचे आने ही नहीं देगा, तो जिसकी हाइट कम रह जाएगी उस ट्री को तो नुकसान हो जाएगा। वो कहेगा भाई मेरे को तो सनलाइट मिली नहीं और सनलाइट के बिना मैं ग्रो कैसे करूं। इसलिए कुछ ऐसे, कुछ ऐसे प्लांट्स होते हैं जो कि इस ट्री के ऊपर ही डेवलप होने लगेंगे। जैसे ये ट्री है ना, वो यहीं से डेवलप होने लगेंगे। अगर वो नीचे से डेवलप होने लगता तो उसके डेवलपमेंट के चांसेस क्या होते, कम होते। बट अगर वो इसकी, इसकी स्टेम से ही डेवलप होने लग जाए, इसकी स्टेम से ही आगे ऊपर की ओर बढ़ने लग जाए, तो उसके चांसेस के सर्वाइवल ज्यादा है। इसीलिए दिस ट्री, जो कि प्लांट जो ऊपर उठ रहा है, जो ऊपर बढ़ रहा है, इसको तो बेनिफिट हो गया। अब एक बात बताओ कि इस ट्री से इस ट्री से क्या कोई न्यूट्रिशन ले रहा है ये प्लांट? नहीं ले रहा, सिर्फ क्या ले रहा है? सपोर्ट। तो क्या उस ट्री को कोई नुकसान होगा? कोई नुकसान नहीं होगा। इसको बोला जाता है एपीफाइटस, इसको बोला जाता है एपीफाइटस। एपीफाइटस का मतलब जो कि ऐसे प्लांट जो कि किसी ट्री की स्टेम के ऊपर डेवलप हो रहे हैं, इनको क्लाइंबिंग हम प्लांट्स भी कहते हैं, क्लाइंब हो जाते हैं। किसके ऊपर क्लाइंब कर रहे हैं? ट्री के ऊपर क्लाइंब कर रहे हैं। ट्री को कोई नुकसान हो रहा है? नहीं हो रहा। खुद को फायदा है, बहुत फायदा है। क्या फायदा है भाई? उनको फायदा यह है कि उनको सनलाइट मिल रही है और बढ़िया वो राइज करते हुए जा रहे हैं। चलिए उसके बाद एक एग्जाम्पल है बार्निकल्स एंड वेल्स। जैसे आप वेल, ब्लू वेल देखेंगे, उसका इतना बड़ा शरीर है। अब उस उतने बड़े शरीर के ऊपर एक छोटा सा बार्निकल आके क्या करता है? बैठ जाता है। अब उस बार्निकल को क्या मिलता है? सुरक्षा मिलती है, क्योंकि जब वो वेल के ऊपर बैठा है तो उसको कोई प्रिडेटर जो उसका है वो स्पॉट नहीं कर पाता। अब वो क्या कर रहा है, जैसे जैसे वेल तैर रही है वो अपना बढ़िया साइड में से खाना लाता है, बैठ जाता है, साइड में से खाना लाता है, बैठ जाता है। अब वेल को कोई फर्क पड़ेगा? कोई फर्क नहीं पड़ेगा, जीरो। बार्निकल को फायदा है, मैं कहता हूं जम के फायदा है, प्लस। इस वजह से आप यहां पे देखेंगे तो आपको मत-, पता लग जाएगा कि बार्निकल जो है ये तो हो रहा है बेनिफिटेड और जो वेल है उसको कोई नुकसान नहीं। We call it as commensalism, we call it as commensalism. फिर आ जाओ प्रीडेशन। सर प्रीडेशन क्या होता है? बहुत सिंपल सा फंडा है। प्रीडेशन का मतलब शिकार करना। हनी, अ, हनी बोल रहा हूं, डियर और उसके साथ साथ लायन, डियर और लायन, जब ये दोनों आप देखोगे तो आपको पता लग जाएगा कि भाई ये प्रीडेशन का सबसे बेस्ट एग्जाम्पल है, जिसमें एक का फायदा है एक का नुकसान है। फायदा किसका है? फायदा तो है भाई साहब शेर का, और नुकसान किसका है? बेचारे हिरन का, जिसकी जिंदगी चली गई। अब इसको हम बोलते हैं प्रीडेशन। प्रीडेशन का मतलब, और ये बहुत ही नेचुरल सा मैकेनिज्म है इस ecosystem के अंदर, जहां पे एक को फायदा दूसरे को नुकसान। फाइनेस्ट एग्जाम्पल डियर लायन और डियर टाइगर, डियर लेपर्ड, ये इसका एक एग्जाम्पल है। एक चीज आप देखना यहां पे, जब प्रीडेशन होगा तब क्या नेसेसरी है इस डियर की जान चली जाए? ऑब्वियसली लायन इस डियर का शिकार कर लेगा, तो चांसेस हैं कि 99.9% रादर 100% कि इस डियर को अपनी जान देनी पड़ेगी, और तब जाके किसका बेनिफिट होगा? इस, इस लायन का बेनिफिट होगा। चलो बढ़िया है, ये तो हो गया प्रीडेशन, ये तो हमें समझ में आ गया क्या प्रीडेशन। इसके बाद आता है सर पैरासाइटिज्म। सर पैरासाइटिज्म को भी अगर आप देखोगे तो ये भी तो, ये भी तो प्लस और माइनस है, यानी कि एक को बेनिफिट दूसरे को नुकसान। अरे ये क्या है सर? फिर प्रीडेशन और पैरासाइटिज्म में क्या फर्क है? प्रीडेशन और पैरासाइटिज्म में सबसे बड़ा फर्क यह है मेरे दोस्तों कि प्रीडेशन के अंदर, प्रीडेशन जब हुआ था तब एक को नेसेसरीली अपनी जान देनी पड़ी थी। जब पैरासाइटिज्म है, इसका सबसे अच्छा एग्जाम्पल यह है कि ये एक होस्ट पैरासाइट रिलेशन के अंदर रहता है। होस्ट पैरासाइट का मतलब, अब आप आधे से ज्यादा लोग सोच रहे होंगे सर पैरासाइट क्या होता है, और आपने सबसे करीबी से देखा है पैरासाइट को, जूं, मच्छर, ये सारे पैरासाइट्स हैं। जो हेडलाइस है, जुएं होती हैं, वो पैरासाइट है। अब एक बात बताओ, जू है हेडलाइस, अगर ये किसी के सर में है, वो क्या उस व्यक्ति की जान ले लेगी? नहीं। क्या नुकसान पहुंचा रही है? हाँ, ऑफ कोर्स नुकसान तो पहुंचा ही रही है। तो एक को नुकसान हो रहा है, जू को, हेडलाइस को बेनिफिट हो रहा है, हाँ बिल्कुल सही बात है सर, बेनिफिट हो रहा है, बट क्या उसकी जान चली गई नेसेसरीली? नहीं। यानी कि एक्सट्रीम फॉर्म जब है तब आप बोल रहे हैं प्रिडेशन, और जब पैरासाइटिज्म का मतलब आपके पास होस्ट और पैरासाइट का रिलेशन है। प्रिडेशन में कौन सा रिलेशन है? प्रिडेशन में प्रिडेटर और प्रे का रिलेशन है, प्रिडेटर और प्रे का। प्रिडेटर कौन है? लायन, और उसका खाना कौन बनेगा? डियर, और इसकी बेचारे की जान चली जाएगी। यहां पे होस्ट कौन बनेगा? ह्यूमन, और पैरासाइट कौन बनेगा? ये हेडलाइस। क्या इसकी जान चली जाएगी? नहीं सर, ऐसा जरूरी नहीं है। This is the difference between predation and parasitism. तो अभी तक हमने फटाफट देख लेते हैं कौन कौन से देखे। सर पहला देखा म्यूचुअलिज्म, पहला देखा म्यूचुअलिज्म, और इस म्यूचुअलिज्म के अंदर हमने देखे दो भाग, प्रोटो कोऑपरेशन, प्रोटो कोऑपरेशन, और उसके बाद देखा सर हमने <clears throat> सिम्बोइज्म, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, सिम्बोइज्म। और इनके एग्जाम्पल याद रखने बहुत जरूरी हैं। ये जो पीडीएफ है अपलोड हो जाएगी टेलीग्राम चैनल पे, you will be very easy, easily revising all of the things. Then proto cooperation के अंदर सर प्लस प्लस है, पोलिनेटर का एग्जाम्पल याद आता है। सिम्बोइज्म, फटाफट बोलो मेरे साथ, सिम्बोइज्म मतलब सर प्लस प्लस है, कोरल जूजैंथेला। फिर सर आपने बताया कमेंसलिज्म, कमेंसलिज्म के अंदर हमने देखा सर एक प्लस है एक जीरो है। Sir example, example is epiphytus. Sir दूसरा example sir barnacle and whale का एग्जाम्पल रिवाइज हो गया। चलो आगे बढ़ते हैं। तीसरा सर, तीसरा हमने पढ़ा प्रीडेशन। प्रीडेशन सर सारी दुनिया जानती है, एक का बेनिफिट एक का नुकसान, deer lion. Sir parasitism, parasitism, parasitism का मतलब क्या है सर? पैरासाइटिज्म का मतलब है एक का फायदा दूसरे का नुकसान, और इसका एग्जाम्पल क्या है sir? Host parasite relation. Host parasite relation में हेडलाइस और ह्यूमन। उसके बाद सर अगला आप बता दो, अगला मैं बता रहा हूं अमेंसलिज्म। अमेंसलिज्म, अमेंसलिज्म का मतलब एक का नुकसान दूसरे को कोई फायदा नहीं, कोई नुकसान नहीं। आ जाओ फटाफट, याद रखना पड़ेगा। चलो Amensalism, black walnut trees और यूकेलिप्टस। अब होता क्या है, जब भी आप इन ट्रीज को देखेंगे तो एक ट्री क्या करता है, एक ट्री क्या करता है, कुछ ऐसे केमिकल्स को सिक्रीट करता है, एक ट्री कुछ ऐसे केमिकल्स को सिक्रीट करता है जिससे दूसरे ट्री की ग्रोथ रुक जाती है। अब बताओ, जो दूसरा ट्री बाजू में, अ, बाजू में जो दूसरा ट्री ग्रो हो रहा था उसकी कोई गलती थी? नहीं, उसकी कोई गलती नहीं थी। उसका क्या हो गया? नुकसान। और जो केमिकल रिलीज कर रहा है उसको कोई फायदा है? नहीं। उसको कोई नुकसान है? नहीं। उसका तो काम है वो करना, वो कर रहा है। इस वजह से ऐसे इंटरेक्शन को हम किस नाम से जानते हैं? इसको हम जानते हैं अमेंसलिज्म के नाम से। और यही जो अमेंसलिज्म है इसी को आप एलीलोपैथी के नाम से भी जानेंगे, एलीलोपैथी के नाम से भी जानेंगे, बट थोड़ा सा डिफरेंस है वो मैं अभी बताऊंगा। अमेंसलिज्म का एक और खूबसूरत सा एग्जाम्पल देता हूं। मान लो किसी एक रीजन के अंदर यहां पे एक बहुत बड़ा ट्री ग्रो कर रहा है। अब इसकी छाया ऐसी रही कि एक छोटे वाला जो ट्री है वो बेचारा ग्रो नहीं हो पा रहा। अब इस ट्री की कोई गलती है? नहीं। इसने इसको कोई बेनिफिट नहीं, कोई नुकसान नहीं। बट इसके साथ क्या हुआ? इसके साथ तो भाई बड़ी बुरी हुई, इसको हो गया नुकसान, क्योंकि ये उसकी शेड में आ गया, ये उसकी छाया में आ गया, जिस वजह से ये ग्रो नहीं कर पाएगा। This is something you need to remember. चलिए ये भी पता लग गया। इसके बाद अमेंसलिज्म के बाद ब्लैक वॉलनट ट्रीज, यूकेलिप्टस। ये एक एग्जाम्पल है अमेंसलिज्म का, ब्लैक वॉलनट ट्री और यूकेलिप्टस। बट ये फाइनेस्ट एग्जाम्पल किसका आता है? ये एलीलोपैथी का भी एक एग्जाम्पल बनता है। मैं अभी बताऊंगा कैसे। चलो अब देखो एक बात, <clears throat> एलीलोपैथी का मतलब क्या होता है? अमेंसलिज्म के अंदर, अमेंसलिज्म के अंदर we all know that one is getting harmed, other is getting no, no benefit, no harm. वो किसी भी तरीके से हो सकता है, ईदर बाय सिक्रीटिंग केमिकल्स और बाय सम अदर मैकेनिज्म, जैसा कि मैंने आपको बताया। बट एलीलोपैथी का मतलब होता है जब नेसेसरीली, नेसेसरीली एक जो प्लांट है वो केमिकल्स रिलीज करता है। जब वो केमिकल रिलीज करता है तो उससे साइड वाले जो प्लांट्स हैं उनकी या तो ग्रोथ बढ़ सकती है या ग्रोथ कम हो सकती है। बेसिकली कहने का मतलब यह है एलीलोपैथी में केमिकल्स का रोल है और ये केमिकल्स क्या होंगे, इन केमिकल्स का सिक्रीशन होगा, और ऐसा जरूरी हमें अमेंसलिज्म में नहीं दिखाई देता। यानी कि एलीलोपैथी में जब केमिकल सिक्रीट होंगे तो इस खुद को तो कोई फायदा नहीं, कोई नुकसान नहीं, सामने वाले प्लांट को या तो फायदा हो सकता है, सामने वाले प्लांट को या तो नुकसान हो सकता है। इस वजह से आप इसको एलीलोपैथी को पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों मैनर में देख सकते हैं, जबकि अमेंसलिज्म जो रि-, अ, जो इंटरेक्शन है वो नेगेटिव और जीरो के रूप में देखा जाता है। I hope the difference is clear. Not every allelopathy, not every allelopathy is amensalism and not every amensalism is allelopathy, क्योंकि हमेशा हमें यह भी पता लग सकता है कि कोई ट्री है उसकी छाया के अंदर अगर दूसरा ट्री आ गया तो ऐसा जरूरी नहीं है ना कि वो भी, वो भी ग्रो करने लगेगा। ये कौन सा एग्जांपल है सर? अमेंसलिज्म। कोई केमिकल सिक्रेट हुआ? नहीं सर। ये एलिलोपैथी है? नहीं है। अगर इसने कोई केमिकल सिक्रेट किया होता और दूसरे वाला, अ, बंद हो जाता ग्रो करना, सर एलिलोपैथी है? हाँ है। दूसरा बंद हो गया ग्रो करना? हाँ है। तो क्या अमेंसलिज्म है? हाँ सर है। तो इस तरीके से इसको देखा जाता है। थोड़ी डीप अंडरस्टैंडिंग प्रोवाइड करने की कोशिश कर रहा हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। <clears throat> एलिलोपैथी हो गया, अमेंसलिज्म हो गया, अब आ गया कंपटीशन। कंपटीशन का मतलब है जब दो लोग एक रिसोर्स के लिए क्या करते हैं, फाइट करते हैं। जैसे लायन और टाइगर डियर के लिए फाइट करें। अब ऐसी सिचुएशन में जब लायन है, टाइगर है, डियर है, दोनों आपस में फाइट कर रहे हैं, क्या दोनों को एक डियर, दोनों को एक डियर पेट भर देगा? नहीं। इस वजह से दोनों का क्या होता है, नुकसान होता है। दोनों का क्या होता है, नुकसान होता है। और इसको अच्छे से जानने के लिए आप पिछला वीडियो देखें जहां पे हमने बात की थी कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल की। इसी कंपटीशन को एक्सक्लूड करने के लिए कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल मैंने आपको बताया हुआ है। कॉम्पिटिटिव एक्सक्लूजन प्रिंसिपल, राइट, ये आपको मैंने पहले ही पढ़ा दिया। So these, that's it for the biotic interaction. Biotic interaction हो गया है खत्म। अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ के हम जानने की कोशिश करते हैं इकोलॉजिकल सक्सेशन को, जो आज का हमारा दूसरा टॉपिक है। सो इकोलॉजिकल सक्सेशन, जैसा कि इसका नाम से ही क्लियर है, सक्सेशन का मतलब क्या होता है? सक्सेशन का मतलब है ग्रेजुअल प्रोसेस चेंज होना, अगली पीढ़ी का आना। वैसे ही हमारे इस Ecosystem में एक प्रोसेस चलता जा रहा है जो कि बहुत ही ग्रेजुअल प्रोसेस है, जिसमें स्पीशीज चेंज होती रहती हैं। क्यों स्पीशीज चेंज होती हैं? क्योंकि स्पीशीज जो है वो जब चेंज होती है तब उनके सराउंडिंग का जो Ecosystem है, जो उस Ecosystem का स्ट्रक्चर है, वो चेंज हो जाता है। बेसिकली कहने की बात यह है कि when one species is being replaced by the other species in an ecosystem, when one species is replaced by the another species, successive species in an ecosystem with the gradual process due to change in the ecosystem structure is known as ecological succession. अब ध्यान से समझना, इकोलॉजिकल सक्सेशन का मतलब यह है, मान लो एक छोटा सा एग्जाम्पल देता हूं। आपने अपने घर के बाजू में एक खाली प्लॉट देखा होगा। जब आपने वो प्लॉट देखा वो एकदम खाली था। 10-15 दिन, 20 दिन, एक महीने के बाद देखना उस प्लॉट में थोड़ी सी छोटी-छोटी झाड़ियां उगने लगेंगी। क्या वहां पे किसी ने वो झाड़ियों को ग्रो किया? नहीं। फिर वो कैसे उग गई? और थोड़े समय बाद उनको भी कोई नहीं काटेगा तो वो पेड़ बन जाएंगे। फिर आपको लगेगा यार ये ऐसा कैसे हो रहा है कि एक जगह पे जहां पे कुछ भी नहीं था वहां पे अपने आप ये इतना बड़ा Ecosystem कैसे डेवलप हो गया।
यही प्रोसेस इकोलॉजिकल सक्सेशन का है। क्योंकि मैं एक बात बता रहा हूं, जैसे हमारी लाइफ बहुत ही ऑर्गेनिकली चल रही है, ये ecosystem भी ऑर्गेनिक है, इसके अंदर भी चेंजेस होते रहते हैं, डेवलपमेंट्स होते रहते हैं। इन्हीं डेवलपमेंट्स के लिए मैं आपको समझाना चाहता हूं सबसे जरूरी बात, मान लो कोई एक किसी जगह पे एक बेयर रॉक यानी कि एक पत्थर था, ठीक है, एक पत्थर था। अब मैं ये जो प्रोसेस बता रहा हूं, इस प्रोसेस को आप किस नाम से जानते हैं? सक्सेशन के नाम से जानते हैं। अब ये सक्सेशन क्या है सर? इकोलॉजिकल सक्सेशन है। सक्सेशन का मतलब क्या होता है? When one species is being replaced by the another, replaced by another, जब एक स्पीशी को दूसरी स्पीशी द्वारा क्या कर दिया जाता है, रिप्लेस कर दिया जाता है, उसे ही हम सक्सेशन कहते हैं। अब ये कैसे रिप्लेस हो रही हैं, क्यों रिप्लेस हो रही हैं? इसके रिप्लेस होने का कारण है changing ecosystem structure, changing structure of ecosystem. अब ये स्ट्रक्चर चेंज क्यों हो रहा है, इसको हम जानने की बात करते हैं और इस एग्जाम्पल से आपको कंप्लीटली समझ में आ जाएगा क्या है। रॉक, ये रॉक थी, इस रॉक, ये रॉक ऐसे ही पड़ी थी किसी एक एरिया में। मान लो कोई एक आइलैंड बना, उस आइलैंड पे इस रॉक का डेवलपमेंट हो गया मैग्मा के सॉलिडिफिकेशन से, ठीक है, फेयर इनफ। इस रॉक के ऊपर सबसे पहले क्या होगा सर, इस रॉक के ऊपर धीरे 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 काई जमने लगेगी, काई जमने लगेगी, जिसको आप लाइकेन्स एंड मॉसेस कहते हैं, मॉसेस एंड लाइकेन्स। काई आपने सुना होगा वर्ड, ये काई जमने लगेगी। मॉसेस एंड लाइकेन्स धीरे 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 इस, इस रॉक के ऊपर आने लगेंगे। जो स्पीशी सबसे पहले आके इस एरिया को इनहेबिट करेगी उस स्पीशी को हम क्या नाम देंगे? इसे नाम देंगे पायोनियर स्पीशीज, यानी कि ये इस जगह का सबसे पहला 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 सबसे पहला आने वाला ऑर्गेनिज्म है, चाहे वो प्लांट है या ऑर्गेनिज्म। इसको हमने पायनियर स्पीशी का नाम दिया। अब आप देखो ना, वो काई अपने आप जमने लग जाती है, ठीक है, क्यों? क्योंकि कुछ ऐसी सिचुएशंस हैं। कैसी सिचुएशंस हैं? आप देखो कि आपको सनलाइट मिल रही है, पानी मिल रहा है, उस वजह से काई डेवलप हो गई। अब ये लाइकेन्स क्या करते हैं, जैसे जैसे धीरे धीरे वक्त गुजरता जाएगा, ये लाइकेन्स क्या करेंगे, कुछ एसिड को सिक्रीट करते हैं। ये लाइकेन्स क्या करेंगे, कुछ एसिड्स को सिक्रीट करेंगे। अब जब ये एसिड सिक्रीट करेंगे तब धीरे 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 इस रॉक के अंदर क्या होने लगेगा, क्रैक डेवलप होने लगेंगे। इस रॉक के अंदर क्रैक डेवलप होने लगे। और ऊपर से आपको पता है, आपने अगर वेदरिंग पढ़ा है तो सनलाइट की प्रेजेंस में मैकेनिकल फिजिकल वेदरिंग होने लगेगा। वेदरिंग होते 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 इस रीजन के अंदर धीरे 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 किसका डेवलपमेंट हो गया सर, इस रीजन के अंदर सॉइल का डेवलपमेंट हो गया। इस रीजन के अंदर किसका डेवलपमेंट हो गया, सॉइल का डेवलपमेंट हो गया। अब एक बात बताओ, इस सॉइल को डेवलप करने में किसने मदद की? सर इस मॉसेज और लाइकेंस ने। क्यों? क्योंकि जो ये एसिड सिक्रेट किया, इस एसिड ने ही इस रॉक को तोड़ने में मदद की। मतलब अब ये हुआ, जब ये सॉइल डेवलप हो गई तब इस सॉइल के अंदर मान लो ऊपर से कोई पक्षी गुजर रहा है, उस पक्षी ने कोई सीड नीचे गिरा दिया, किसी ग्रास का सीड नीचे गिरा दिया, तो धीरे-धीरे यहां पे सीड्स आने लगे, यहां पे धीरे-धीरे कुछ सीड्स आए, तो इससे क्या डेवलप होने लगा? ग्रासेस डेवलप होने लगी। सर क्या डेवलप हो गई? ग्रास डेवलप हो गई। और एक बात बता देता हूं, ग्रासेस जो होती हैं ये ड्रॉट टॉलरेंट भी होती हैं, उसके साथ-साथ हीट टॉलरेंट भी होती हैं, और ये सबसे जल्दी डेवलप कर जाती हैं। आप किसी भी जगह पे देखो, थोड़ी सी बारिश होती है, घास उग जाती है। तो ये बात आपको समझ में आ गई। अब ग्रासेस डेवलप हो गई, एक बात बताओ, इस ग्रास को डेवलप करने के लिए जो कंडीशन, कंड्यूसिव कंडीशन प्रोवाइड की, वो किसने प्रोवाइड की? इसी लाइकेन ने। मतलब ये है कितनी खूबसूरती है इस नेचर के अंदर कि जो व्यक्ति खुद रिप्लेस होना चाहता है वही वो कंडीशन डेवलप कर रहा है कि आओ मुझे रिप्लेस कर दो। अगर ये चुपचाप लाइकेन बैठा रहता, कोई एसिड सिक्रीट नहीं करता, तो क्या रिप्लेस होता? नहीं रिप्लेस होता। यही सबसे बड़ी खूबसूरती है। यहां पे आपको समझ में आएगा कि इकोलॉजिकल सक्सेशन में सबसे खतरनाक सवाल कोई पूछा जा सकता है तो वो यही पूछा जा सकता है, the earlier species provides the conducive condition for the extinction of itself. Yes, अपने रिप्लेसमेंट के लिए खुद ही वो कंडीशन, कंड्यूसिव कंडीशन प्रोवाइड करती हैं। ठीक है, ग्रासेस आ गई। अब धीरे धीरे ग्रासेस जब आई तब यहां पे आपको पता लगेगा ग्रास आई तो ग्रास ऊपर आ गए, ग्रास ऊपर आ गए, ग्रास ऊपर आ गए, तो ठीक है चलो यहां पे धीरे धीरे बायोडाइवर्सिटी क्या होने लगी, इंक्रीज होने लगी। थोड़ी थोड़ी तितलियां आ गई, बटरफ्लाईज आ गई। अब ये बटरफ्लाईज घूम फिर के कहीं से कहीं से घूम फिर के सीड्स लाके यहां पे सीड्स, अ, डिस्पर्स कर देती हैं। वो सीड्स किसके आ गए सर? कुछ ये ग्रासेस जो हैं धीरे धीरे ये ग्रो करने लगेंगी, तो ये ग्रासेस छोटे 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 जो श्रब्स हैं, बुशेस हैं, इनके अंदर कन्वर्ट हो जाएंगी। श्रब्स एंड बुशेस के अंदर बद-, बदल जाएंगी। क्यों बदल जाएंगी सर? ग्रो करेंगी। ग्रो क्यों करेंगी भाई साहब? इनको सनलाइट मिल रहा है, इनको पानी भी मिल सकता है, ऊपर से कुछ मॉइस्चर है, कभी बारिश आ गई, धीरे धीरे श्रब्स एंड बुशेस बन गए। श्रब्स एंड बुशेस बनते बनते झाड़ियां बनने लगी। झाड़ियां बनते बनते यहां पे अब जैसे ही झाड़ियां बनेगी यहां पे रेप्टाइल्स भी आ गए, छिपकलियां भी आ गई और बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज हो गई। सर बायोडाइवर्सिटी और इंक्रीज हो गई। सर अगले स्टेप में क्या होगा? अगले स्टेप में बच्चा क्या खूबसूरत सी चीज हुई कि यहां पे अगर कोई ट्रीज के, किसी भी पेड़ के सीड्स पड़े हैं, अगर वो जर्मिनेट होने लगा तो आपको पता है वो सारे न्यूट्रिएंट्स खा जाएगा इनके। क्यों? क्योंकि उसकी रूट्स क्या होती हैं, डीप होती हैं। अब धीरे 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 यहां पे किसका डेवलपमेंट होने लगेगा?
सर यहां पे पेड़ डेवलप होने लगेंगे। अब एक बात बताओ, किसी ने ये पेड़ लगाया क्या यहां पे आके? किसी ने नहीं लगाया, बट फिर भी ये डेवलप हो गया ना। हाँ, one community is being replaced by the other in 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 the successive manner naturally, this is termed as ecological succession. खत्म हो गया concept. When one species, when community is being replaced by the other community in an, in a natural manner, in a successive manner, naturally, we call it as ecological succession. So come back here. अब यहां पे हम देखते हैं ये जो इकोलॉजिकल सक्सेशन है, क्या ये ग्रेजुअल प्रोसेस है? बिल्कुल सही बात है। क्या इसके चेंजेस जो है वो प्रिडिक्टेबल हैं? हाँ सर प्रिडिक्टेबल है, क्योंकि वन बाय वन तरीके से ही आएगा। दादे के बाद सीधा पोता थोड़ी आ जाएगा, पहले पिताजी आएंगे, है ना। वैसे ही यहां पे प्रिडिक्टेबल चेंज है। अब यहां पे ये कब तक चलेगा? जब तक वो कम्युनिटी उस पूरे ecosystem के साथ इक्विलिब्रियम में नहीं आ सकती। कहने का मतलब है अब इस ट्री को कोई यहां पे है, कोई है यहां पे जो इस ट्री को रिप्लेस कर दे? मैं कहता हूं कोई भी रिप्लेस नहीं कर सकता। एक कम्युनिटी ऐसी जिसने ये शुरुआत की उसे बोला जाएगा पायनियर स्पीशी। एक कम्युनिटी ऐसी जिससे एंड हुआ इसे बोला जाएगा क्लाइमेक्स कम्युनिटी। इसे क्या बोला जाएगा? Climax community. अब एक बात बताओ, यहां पे इस सॉइल के अंदर, इस सॉइल के अंदर क्या अर्थवॉर्म्स आ सकते हैं? बिल्कुल सही बात है। यहां पे क्या रोडेंट्स आ सकते हैं? जी हां। क्या यहां पे छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स आएंगे? बिल्कुल हां। वही माइक्रो ऑर्गेनिजम्स डिकम्पोज करते रहेंगे, सॉइल को एनरिच करेंगे, न्यूट्रिएंट्स ऐड करेंगे, उससे आगे डेवलप होता जाएगा। जो बीच की स्टेजेस हैं, बीच की जो स्टेजेस हैं, इनको बोला जाता है सीरीज। सीरीज से एक वर्ड आता है सिरल, तो इनको बोलते हैं हम सिरल कम्युनिटीज, इसको बोलते हैं पायनियर, इसको बोलते हैं climax community. So pioneer community वो कम्युनिटी है जिसने शुरुआत की। सिरल कम्युनिटी बीच की जो स्टेजेस हैं, सीरीज में जो स्टेजेस हैं उनको सिरल कम्युनिटी, एंड लास्ट में जो आया उसे बोलते हैं हम climax community. This is something you need to understand. So यहां पे हमें ये तो पता लग गया, ये होता है पूरा process of ecological succession, which is a, which is a predictable change in a successive manner naturally with the help of pioneer community leading to the climax community. And climax community वो कम्युनिटी है जो कि अपने environment के साथ क्या है, इक्विलिब्रियम में है। Environment के साथ क्या है, इक्विलिब्रियम में है, उसे ही क्या बोला जाता है, climax community. Let's come back here. अब Pioneer community, seral community, climax community, done. ये पूरी पीडीएफ इतना डिटेल में पढ़ाऊंगा, मजा आ जाएगा। आगे बढ़ते हैं, और इसके अलावा है भी कुछ नहीं इसके अंदर। अब ये बात लिखी है कि सर सक्सेशन दो तरीके का होता है, प्राइमरी और सेकेंडरी। आ जाओ इस बात को भी जानते हैं। अब एक बात बताओ, मान लो ये सक्सेशन, देखो जब भी ये सक्सेशन, जब भी ऐसा कोई सक्सेशन, जब भी कोई सक्सेशन, ध्यान से समझना, जब भी कोई सक्सेशन शुरू हुआ बिल्कुल ऐसी स्टेज से जहां पे सॉइल का प्रेजेंस नहीं था, जहां पे सॉइल का प्रेजेंस ही नहीं था, बिल्कुल एकदम बेयर रॉक से स्टार्ट हुआ है, बिल्कुल बेयर रॉक से स्टार्ट हुआ है, एक नए वोल्केनिक आइलैंड पे स्टार्ट हुआ है, एक वोल्केनिक आइलैंड पे, बिल्कुल नए बने हुए वोल्केनिक आइलैंड पे स्टार्ट हुआ है। तो उस प्रोसेस को जहां तक हमने देखा, उस प्रोसेस में क्या सॉइल थी? नहीं सर, सॉइल नहीं थी। इस सक्सेशन को बोला जाता है प्राइमरी सक्सेशन, इसको बोलते हैं हम प्राइमरी सक्सेशन। ठीक है सर, ये जंगल बन गया। अब किसी दिन क्या हुआ, क्लाइमेट चेंज हो रहा है और क्लाइमेट चेंज के अंदर, क्लाइमेट चेंज के कारण इस जंगल में आग लग गई, पूरा जंगल नेस्तनाबूत हो गया, बिल्कुल तबाह हो गया। जब ये जंगल पूरा तबाह हो गया तब क्या होगा? तब वापस एकदम स्टेज पे आ गए हम, खाली है अब सारा एरिया खाली है। अब यहां से क्या वापस यही प्रोसेस शुरू होगा? बिल्कुल सही बात है, बट क्या वहां पे सॉइल का प्रेजेंस था? बिल्कुल सही बात है सर, सॉइल तो थी ना, रॉक्स थोड़ी थी। और इनफैक्ट मैं ये भी कहता हूं सॉइल के अंदर फर्टिलिटी भी होएगी। क्यों? क्योंकि जो ऐश हुई उस जंगल की, उस ऐश ने क्या किया, फर्टिलिटी ऐड कर दी। और इसके बाद क्या हो गया, सक्सेशन स्टार्ट हो गया। और फाइनल कहां होगा सर? फाइनल तो वहीं क्लाइमैक्स कम्युनिटी पे ही होना है। फाइनल यहां हो गया, फाइनल यहां हो गया क्लाइमैक्स कम्युनिटी पे, और इसको हम बोलेंगे secondary succession. When a succession is being started when there is already the presence or availability of soil, right? And उसके साथ साथ <clears throat> जब ये सक्सेशन सॉइल की अवेलेबिलिटी के कारण ही स्टार्ट हुआ है तो उसको हमने सेकेंडरी सक्सेशन बोल दिया। एक और तरीका होता है इस सक्सेशन को बताने का, वो क्या है? जैसा कि आप यहां पे देख सकते हैं, इस सक्सेशन के अंदर आपको दिखाई देगा, हम्म, चलो यहां पे लिखा नहीं हुआ, मैं बता देता हूं, यहां पे लिखा नहीं हुआ है। Let me tell you that is termed as autogenic succession and allogenic succession. अच्छा, उससे पहले एक बात मुझे बताओ, उससे पहले मुझे एक बात बताओ, इन दोनों सक्सेशन के अंदर फास्ट कौन होगा? सब लोग जानते हैं सर, जहां पे सॉइल ऑलरेडी अवेलेबल थी तो सेकेंडरी सक्सेशन इज, यहां पे लिख देना secondary succession is, succession is, secondary succession is faster than, faster than, faster than primary.
Faster than primary. Secondary is faster than primary क्योंकि वहां पे ऑलरेडी किसका प्रेजेंस था, ऑलरेडी सॉइल का प्रेजेंस आपको दिखाई देता है। This is what we call as ecological succession. So before we move on, let's talk about the primary succession. यहां पे आप देख सकते हैं आपकी स्क्रीन पे जो बातें मैंने बोली हैं वो सारी लिखी हुई हैं, इसीलिए मैं थोड़ा सा इत्मीनान से आपको समझा देता हूं, आप अपने आप ये जब नोट्स अपलोड होंगे पढ़ के काम कर लीजिएगा। Uh, primary succession occurs where there is no soil or no living organisms exist, such as on bare rock surface, sand dunes, newly formed volcanic islands. It begins with colonization of pioneer species, lichens and mosses, जो कि कहां पे भी ग्रो कर सकती हैं, बेयर रॉक पे भी। फिर धीरे-धीरे ऑर्गेनिक मैटर एक्यूमुलेट होता है, सॉइल डेवलप होती है, फिर कॉम्प्लेक्स स्पीशीज आती हैं, ग्रास आ गई, श्रब्स आ गए, फिर ट्रीज आ गए, फिर ये खुद को एस्टेब्लिश कर लेती हैं। हर चीज वही लिखी हुई है। सो ये हो गया primary succession. As the soil becomes deeper and more fertile, environmental conditions becomes more stable. जैसे जैसे सॉइल, अब आप देखो ना, ग्रासेस के साथ जैसे ही वो अगले स्टेज पे जा रही हैं तो वो क्या करें, एनवायरमेंटल कंडीशन को स्टेबल बनाती जा रही हैं, क्योंकि जब ग्रास आएगी तो मॉइस्चर आएगा, मॉइस्चर आया, क्लाइमेटिक कंडीशंस चेंज हुई, थोड़ी बारिश हुई और उसके साथ श्रब्स एंड बुशेस आए और प्लांट्स आए और सारा, अ, नाइट्रोजन का एक्यूमुलेशन हुआ, उसके साथ साथ सॉइल के अंदर फर्टिलिटी आई और इसके साथ साथ ऐसी कंडीशंस डेवलप हो गई कि अब ट्रीज यहां पे ग्रो कर सकते हैं। तो हर कम्युनिटी खुद को रिप्लेस करने का एक बढ़िया साधन तैयार कर रही है और आगे वाली कम्युनिटी को इन्वाइट करते हैं कि आ जाओ मुझे रिप्लेस कर दो, ठीक है। So an example of pioneer species, pioneer succession और primary succession is the colonization of barren lava fields by the pioneer plant species, followed by the establishment of grasses, shrubs and eventually the growth of forest over the. But ये ऐसा है कि ऐसा नहीं है कि एक ही दिन में हो जाएगा, इसको सेंचुरीज लग जाती हैं। But secondary succession is much faster, क्योंकि इसमें क्या है, पहले सॉइल ग्रो हो चुकी है, पहले वेजिटेशन का प्रेजेंस रहा है। मान लो किसी जगह पे फ्लड आ गया, ब-, अ, पूरा फॉरेस्ट फायर हो गया, उसके बाद जब सक्सेशन स्टार्ट होगा तब डेफिनेटली यहां पे हम बोलेंगे कि भाई साहब यहां पे जो सक्सेशन है वो सेकेंडरी सक्सेशन है। अब सेकेंडरी सक्सेशन में पायनियर स्पीशी क्या लाइकेन होगा? पागल हो गए हो, लाइकेन तो किस पे आता है, बेयर रॉक पे आता है, तो लाइकेन्स और मॉसेज नहीं होंगे। अब सॉइल है तो ग्रोइंग श्रब्स हो सकती हैं, ग्रासेस हो सकती हैं, जो कि इस एरिया को सबसे पहले क्या करेंगी, इनहेबिट करेंगी और धीरे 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 यहां पे कंडीशंस को स्टेबलाइज करते हुए आगे की ओर बढ़ेंगी। चलिए आगे बढ़ते हैं। Over time soil fertility improve, यहां पे आप देख सकते हैं forest after a wild fire, सारी चीजें वही लिखी हुई हैं। पायनियर स्पीशीज कौन सी है, फायर एडेप्टेड ग्रासेस, मैंने पहले ही बोल दिया था, grasses are drought tolerant, fire tolerant, right. Next is pioneer community, जो कि इनिशियल स्टेज में आती है सक्सेशन में, उसको पायनियर स्पीशीज कहते हैं। Typically the first to colonize the area.
Pioneer species play a crucial role, बिल्कुल सही बात है, इनके बिना तो कहानी स्टार्ट ही नहीं होनी थी, क्योंकि जब ये आएँगी तभी तो कॉम्प्लेक्स प्लांट डेवलप होना स्टार्ट होंगे, फिर ही तो न्यूट्रिएंट का साइकिलिंग स्टार्ट होगा, फिर ही तो सॉइल में न्यूट्रिएंट्स आएँगे, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। एग्जाम्पल्स आपको याद रखने हैं, lichens, mosses, algae, certain grasses and कुछ हर्बेशियस प्लांट्स। क्लाइमेक्स कम्युनिटी आपको पता है जो कि फाइनल स्टेज होगी उस, उस Ecosystem के अंदर, जो कि सबसे स्टेबल होगी, जो उस एनवायरमेंटल कंडीशन के अंदर इक्विलिब्रियम मेंटेन कर पाएगी। जनरली ऐसी स्पीशीज कौन सी हैं? जनरली ऐसे जंगल आपको दिखाई देते हैं, ठीक है। <clears throat> अब देख सकते हैं, और plant remain relatively stable over time with minimal changes occurring in species composition. चलो आगे बढ़ते हैं। अब आते हैं seral stages. I have already discussed this thing with you. Autogenic and allogenic succession. अरे ये क्या है सर? प्राइमरी सेकेंडरी तो समझ में आ गया, ऑटोजेनिक और एलोजेनिक सक्सेशन क्या है? ऑटोजेनिक सक्सेशन वो होता है जब, जब ये सक्सेशन और चेंज हो रहे हैं, इसमें किसी एक्सटर्नल फोर्स का कोई योगदान नहीं है। बेयर रॉक पड़ी थी, उसका अपने आप सक्सेशन होता गया। क्या किसी एक्सटर्नल फैक्टर यानी कि कोई फ्लड, कोई ड्रॉट, उसने मदद की उसको? नहीं। Basically that is initiated by, अगर कोई भी इनिशिएट की जाएगी एक्सटर्नल डिस्टर्बेंस के कारण तो उसको बोलेंगे एलोजेनिक सक्सेशन। एलोजेनिक बोले तो जब एक्सटर्नल डिस्टर्बेंसेस के कारण वो स्टार्ट हुआ। While autogenic succession arises from the factors within the ecosystem, जो उस Ecosystem के, उस Ecosystem के जो लोग थे उन्होंने ही काम किया। जैसे लाइकेंस काम कर रही है, हाँ सर लाइकेंस काम कर रही है, कोई दिक्कत नहीं है आ, सर, और उसके साथ साथ लाइकेंस क्या कर रही है, सिक्रीट कर रही है एसिड, सॉइल बन गई। सॉइल बनने के बाद सर इसके अंदर <clears throat> जो सॉइल के न्यूट्रिएंट रिचार्ज हो रहे हैं और उस Ecosystem के अंदर जो भी बायोडाइवर्सिटी है वो आगे मदद करती जा रही है। क्या सर इसके अंदर कोई फ्लड आया और कोई सॉइल नहीं डेवलप हुई? नहीं हुई। सर कोई वाइल्ड फायर हुआ और सॉइल के अंदर फर्टिलिटी आई? नहीं आई। तो क्या मैं कह सकता हूँ मेरे दोस्तों कि इसके अंदर हम बहुत अच्छे से ये जान सकते हैं कि किसी एक्सटर्नल फोर्स का कोई योगदान नहीं है, तब उसे बोलेंगे ऑटोजेनिक। अब मैं यहाँ पे आपको स्लाइड ऐड करके सक्सेशन की बात बता देता हूँ, इसके टाइप्स बता देता हूँ, ताकि आपको कभी दिक्कत आए ही ना। सक्सेशन में आपको बहुत सारे, बहुत सारे पॉइंट्स देखने को मिलेंगे। जैसे कि पहला, अगर मैं सक्सेशन की बात करता हूँ तो सबसे पहले आपको दिखेगा पहला classification primary and secondary. Sir it is done, ठीक है। अब इसके बाद सर दूसरा क्लासिफिकेशन सर ऑटोजेनिक और एलोजेनिक, ऑटोजेनिक और एलोजेनिक। एलोजेनिक के अंदर सर, एलोजेनिक के अंदर एक्सटर्नल डिस्टर्बेंसेस आर देयर. इसके अंदर क्या है? एक्सटर्नल डिस्टर्बेंसेस।
एक्सटर्नल डिस्टर्बेंसेस। और यहां पे ऑटोजेनिक के अंदर जो Ecosystem है, Ecosystem है वो सेल्फ सस्टेन्ड है, सेल्फ सस्टेन्ड है टू हैव द चेंजेस। ये हो गया आपका ऑटोजेनिक, नो एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस। फिर आता है सर अगला सर ऑटोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक, ऑटोट्रॉफिक और हेटेरोट्रॉफिक सक्सेशन। सर ये क्या होता है, क्या बार बार बात बता रहे हो? है तो कहानी सक्सेशन की, बट डिपेंड कर रहा है कौन कर रहा है। अगर यहां पे मॉसेज लाइकेन्स की जगह, मॉसेज और लाइकेन्स जो हैं, अगर मॉसेज और लाइकेन्स जो हैं वो ऐसे हैं जो कि ऑटोट्रॉफ्स हैं, ऑटोट्रॉफ्स मतलब जो खुद का खाना खुद बनाना जानते हैं, बिल्कुल सही बात है सर। अगर उनके द्वारा सक्सेशन किया जा रहा है तो ऑटोट्रॉफिक्स है। बेसिकली सक्सेशन कौन कर रहा है? ऑटोट्रॉफ्स। ऑटोट्रॉफ्स कोई भी हर्बेशियस प्लांट हो सकता है, हर्बेशियस प्लांट हो सकता है, और कोई भी एल्गी भी हो सकता है, बिल्कुल सही बात है सर। अगर मान लो यहां पे सक्सेशन करने के लिए अर्थवॉर्म आ गया, यहां पे सक्सेशन करने के लिए कुछ, कुछ और बैक्टीरिया वैक्टीरिया आ गए, अगर अर्थवॉर्म आ गया, अर्थवॉर्म हेटेरोट्रॉफ है क्या? बिल्कुल सही बात है सर, अर्थवॉर्म एक हेटेरोट्रॉफ है, तो इसीलिए उस तरीके के सक्सेशन को क्या बोलेंगे हम? हेटेरोट्रॉफिक सक्सेशन बोलेंगे। So it depends upon who is initiating, who is taking, who is playing the vital role in the succession, whether it is an autotroph or an heterotroph. If an heterotroph is playing a vital role, we call it as the heterotrophic succession. If there is no influence of external force, then it is autogenic. And if there is an, uh, uh, disturbance by the external force, it is allogenic. ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। चलिए, ये हो गया ऑटोट्रॉफिक सक्सेशन, ये भी आपको यहां पे लिखा हुआ मिल जाएगा। Let's say this, so autogenic, allogenic हो गया सर। उसके बाद these disturbances can include event like wild fire है तो एलोजेनिक है, वाइल्ड फायर है तो एलोजेनिक है। अगर किसी भी एक फॉरेस्ट Ecosystem में आग लग गई तो उसके बाद आग लगने के बाद जो सक्सेशन स्टार्ट होगा वो एलोजेनिक सक्सेशन होगा, सेकेंडरी सक्सेशन होगा। ये बात आपको समझ में आनी चाहिए। सब अलग-अलग हैं, मतलब ऐसा नहीं है कि सर ये सेकेंडरी होगा या एलोजेनिक होगा। ये सेकेंडरी, सबका क्राइटेरिया अलग है। सेकेंडरी मतलब अगर सोइल हो तो ये सेकेंडरी भी है, बाहर के फोर्सेस हैं, हाँ सर बाहर के फोर्सेस हैं, एलोजेनिक भी है। यहां पे सर अर्थवॉर्म ने काम किया, सर हेटेरोट्रॉफिक भी है। उस तरीके से आपको अपनी सोच को डेवलप करना है। So autotrophic and heterotrophic succession we are dealt with it. So autotrophic succession में देखें इकोलॉजिकल चेंजेस जो हो रहे हैं primarily driven by the growth and development of autotrophic organisms such as plants. समझाने के बाद तो बहुत आसान हो जाता है, समझाने के बाद बहुत आसान हो जाता है। हेटेरोट्रॉफिक में चाहे वो डीकंपोजर्स हैं, चाहे वो अर्थवॉर्म्स काम कर रहे हैं, कोई बैक्टीरिया काम कर रहा है, अगर उनकी वजह से ये सक्सेशन ड्रिवन होता है तो उसको हम बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं हेटेरोट्रॉफिक। सो ये एक बहुत ही डायनामिक, डायनामिक प्रोसेस है जो हमारे इस पूरे ecosystem के अंदर एक क्रूशियल रोल प्ले कर रहा है, जो कि शेप कर रहा है इस पूरे ecosystem को, जो कि चेंज कर रहा है इस ecosystem की कैरेक्टरिस्टिक को। तो हमने दो मेजर टॉपिक आज के पढ़ लिए हैं, दैट इज बायोटिक इंटरेक्शन और उसके साथ साथ हमने पढ़ लिया इकोलॉजिकल सक्सेशन। बट इकोलॉजिकल सक्सेशन के अंदर यहां पे एक बहुत जरूरी बात है जो नहीं दी गई है, जो मैंने अपने नोट्स में शामिल की है। वो नोट्स में शामिल करने का एक कारण था, क्योंकि एक बात ऐसा देखा जाता है कि एक सक्सेशन का और क्राइटेरिया है जिसे बोला जाता है हाइड्रार्क सक्सेशन और जेरार्क सक्सेशन। हाइड्रार्क सक्सेशन और जेरार्क सक्सेशन, जो अभी आगे आने वाले पांच मिनट में बोलूंगा, यहां से सवाल आने की प्रोबेबिलिटी सबसे ज्यादा है, बाकी सब तो स्टेटिक है। यही है जो, जो है वो ये है हाइड्रार्क सक्सेशन। हाइड्रार्क वर्ड का मतलब है जहां पे हाइड्रो कंडीशंस हैं, जहां पे पानी ज्यादा है, हाइड्रार्क सक्सेशन जहां पे पानी है। अगर मान लो कोई भी एक सक्सेशन किसी भी एक एक्वेटिक एरिया में स्टार्ट होता है, कोई भी एक सक्सेशन किसी वेट एरिया यानी कि एक एक्वेटिक एरिया के अंदर स्टार्ट होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं, हाइड्रार्क। और अगर कोई भी एक succession dry areas, dry areas मैं गुजरात की बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात नहीं कर रहा हूं गुजरात की, ना मैं बात कर रहा हूं बिहार की, मैं बात कर रहा हूं ऐसे रीजन की जहां पे रेनफॉल की कमी है, ठीक है। ऐसा सक्सेशन जो कि ड्राई एरियाज में स्टार्ट होता है, इन सक्सेशन के, इन सक्सेशन को बोला जाता है जेरार्क। सो आपको ये क्लैरिटी आ गई कि सर हाइड्रार्क क्या है और जेरार्क क्या है। देखो फटाफट, हाइड्रार्क, हाइड्रार्क पता लग गया सर। इसके साथ साथ we got to know about one more thing here, that is, चलो पेन चेंज करते हैं, क्या पता तुम्हारी किस्मत भी बदल जाए। हाइड्रार्क के साथ साथ जेरार्क। सर ये हाइड्रार्क और जेरार्क सक्सेशन क्या होते हैं? ऐसे सक्सेशंस जो कि, जो कि एक एक्वेटिक एरिया के अंदर स्टार्ट हो, ठीक है सर, और ऐसे सक्सेशन जो कि ड्राई एरिया के अंदर स्टार्ट हो। बट एक सबसे बड़ी खूबसूरती पता है क्या है, जिस भी एरिया के अंदर ये स्टार्ट होगा, इनका जो लास्ट होगा वो ऐसी कंडीशन में होगा जिसे बोला जाता है मेजिक कंडीशन।
मेजिक मतलब मीडियम, मतलब क्या है ये समझते हैं। खूबसूरत सा एक एस्पेक्ट है। मान लो कोई एक एरिया था जहां पे ये एक पोंड है, पोंड है, ठीक है सर, और आपको पता है कि सर जब भी आप एक पोंड देखोगे तब उसमें धीरे धीरे पानी में अगर रुका हुआ पानी है तो काई तो जमने लगती है। धीरे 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 यहां पे, धीरे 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 यहां पे क्या आने लगा सर, एक काई का डेवलपमेंट होने लगा, ठीक है सर। यहां पे इस काई को मैंने बोला मान लो एल्गी का डेवलपमेंट हुआ सर, एल्गीज डेवलप हुई, एल्गीज से धीरे धीरे यहां पे इस पूरे के पूरे Ecosystem के अंदर कहीं ना कहीं से कोई सीड आ गया, और वो सीड्स कौन लेके आते हैं, पक्षी ले आए। और जब ये काई आएगी, फोटोसिंथेसिस होगा तो ऑर्गेनिजम्स डेवलप होंगे और धीरे धीरे यहां की बायोडाइवर्सिटी बढ़ने लगेगी। धीरे धीरे इस काई को रिप्लेस करते हुए यहां पे छोटे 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 प्लांट्स आने लगेंगे, छोटे छोटे प्लांट्स डेवलप होने लगे। धीरे धीरे जब ये प्लांट्स डेवलप होने लगे, पहले तो ये प्लांट्स क्या करते हैं, फ्लोटिंग प्लांट्स होते हैं। सबसे पहले क्या होंगे, ये फ्लोटिंग प्लांट्स होंगे, फ्लोट करेंगे क्योंकि इनके पास अभी रूट्स नहीं है, है ना, क्योंकि अभी ये नीचे नीचे नहीं, आ, एल्गी था, एल्गी के बाद ये क्या आ गए, फ्लोटिंग प्लांट्स आ गए। अब इस प्लांट के बाद धीरे धीरे इनकी रूट्स क्या होने लगेंगी, डीप जाने लगेंगी, और डीप जाते जाते कहां पे जो ये पोंड है इसके सरफेस के ऊपर, इस सरफेस के ऊपर क्या करने लगेंगी, अटैच होने लगेंगी। जैसे जैसे इस फ्लोटिंग प्लांट की रूट्स सरफेस से अटैच होने लगेंगी तो क्या यहां पे और बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज हो जाएगी? बिल्कुल सही बात है। धीरे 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 बायोडाइवर्सिटी इंक्रीज होती रही तो अब स्टेबल कंडीशन की ओर आगे बढ़ने लगेगा। तो यहां पे आपको देखने को मिलेगा कि इसके अंदर कुछ छोटे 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 पेड़ डेवलप हो जाएंगे। अब ये छोटे छोटे पेड़ डेवलप हो गए तो क्या जितना पानी इसके अंदर पहले बचा था अब उतना पानी बचेगा? मैं कहता हूं नहीं। तो ये कौन सी कंडीशन में आ गया, ज्यादा पानी से मीडियम पानी की कंडीशन में। और अगर आपको एहसास होगा तो कभी आप मैंग्रोव्स को देखना, मैंग्रोव्स को देखना, कभी आप इकोटोन यानी कि आप इंटरटाइडल जोन यानी कि आप डेल्टाइक रीजन, सुंदरबन डेल्टा, सुंदरबन डेल्टा में जाइएगा, वहां पे आपको लगेगा कि भाई साहब यहां पे तो कैसा सिचुएशन है, यहां पे ये पानी, यहां पे ये प्लांट्स हैं, यहां पे ये प्लांट्स हैं और समुद्र का पानी बहुत कम है, समुद्र का पानी बहुत कम है और ये प्लांट्स डेवलप हो रखे हैं। वहां पे उस सक्सेशन को हमने क्या बोला, हाइड्रार्क सक्सेशन। अब आते हैं जेरार्क सक्सेशन से। सर ड्राई एरियाज में सबसे पहले छोटे छोटे कोई बुशेस आए, बुशेस मतलब छोटी-छोटी झाड़ियां बनी, फिर कैक्टस वेक्टस आए, फिर उनसे थोड़ा सा छोटा सा कोई ऐसे ट्रीज आए जिनकी वाटर की रिक्वायरमेंट कम थी। फिर जब ये छो-, थोड़ा सा डेवलपमेंट होने लगेगा तो क्या यहां पे इवेपोट्रांसपिरेशन होगा? पेड़ आएंगे तो इवेपोट्रांसपिरेशन होगा? सर हाँ, इवेपोट्रांसपिरेशन होगा। इवेपोट्रांसपिरेशन से ह्यूमिडिटी बढ़ेगी? सर बढ़ेगी। ह्यूमिडिटी बढ़ेगी तो रेनफॉल के चांस बढ़ेंगे? सर बढ़ेंगे। रेनफॉल के चांस बढ़ेंगे तो क्या ये भी पहले ड्राई एरिया से मीडियम एरिया की ओर अग्रसर होगा? बिल्कुल सही बात है। इसे बोला जाता है हाइड्रार्क टू जेरार्क सक्सेशन। और जब भी ये एंड होगा वो कहां पे एंड होगा मित्रों? वो एंड होगा मेजिक सक्सेशन के ऊपर। और एक बात बताता हूं, जैसे जैसे आप, पिछली बार मैंने नेट प्राइमरी प्रोडक्टिविटी के बारे में बात कर ली है, जैसे जैसे आप पायनियर स्पीशी से आगे बढ़ते जाएंगे आपको प्रोडक्टिविटी इंक्रीज होती हुई दिखाई देगी। बट क्लाइमेक्स कम्युनिटी के पास सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी नहीं है, क्योंकि क्लाइमेक्स का भी तो अब देखो ना, क्लाइमेक्स जब आप ऐसे समझ लो, जब मूवी चल रही है, क्लाइमेक्स जब आने वाला होता है तब ज्यादा प्रोडक्टिविटी होती है, जब क्लाइमेक्स आ गया तब, जब क्लाइमेक्स आने वाला है तब सबसे ज्यादा प्रोडक्टिविटी है, और जब क्लाइमेक्स अचीव कर गया तब तो स्टेबल सी कंडीशन आ गई, क्योंकि कुछ लोग पीछे हट गए। अब क्लाइमेक्स जब आ रहा है तो पीछे वाली प्रोडक्टिविटी भी है और जो क्लाइमेक्स कम्युनिटी आ रही है उसकी भी प्रोडक्टिविटी है। इसीलिए ये बात आप ध्यान रखें, जो हाईएस्ट प्रोडक्टिविटी है वो क्लाइमेक्स कम्युनिटी से जस्ट पहले दिखाई देती है। So if the question comes pioneer community से अगर आप क्लाइमेक्स कम्युनिटी की ओर जा रहे हैं, when you will find the highest productivity, you will find the highest productivity just before the, uh, equilibrium position or just before the climax community. ठीक है, अब ये चीजें हमें समझ में आ गई। और इसका एक प्रोसेस होता है जिसको हम बोलते हैं कि सबसे पहले एक बेयर साइट थी जिसको आप न्यूडेशन बोलेंगे। न्यूडेशन मतलब एकदम बेयर। फिर उसके बाद किसी का माइग्रेशन हुआ, माइग्रेशन के बाद एसएसएस यानी कि डेवलपमेंट होना स्टार्ट हुआ। जब डेवलपमेंट होगा तो अब एक बात बताओ, ग्रास आई, ग्रास के बीच में ट्री के सीड्स आए, तो उनके बीच में आपस में क्या स्टार्ट होगा? कंपटीशन होगा। कंपटीशन में एक विनर होगा, जो विनर होगा वो स्टेबलाइज कर जाएगा। इसीलिए ये एक प्रोसेस होता है जिसको डिफरेंट, जब भी इकोलॉजिकल सक्सेशन बोले तो ये सीक्वेंस पूछा जा सकता है कि न्यूडेशन, न्यूडेशन के बाद migration, SSS, competition, reaction and stabilization. This is the sequence that you need to follow, you need to understand. चलो जी, अब आते हैं ecosystem productivity, we have talked about it in the previous class. Biogeochemical cycle, अरे भाई साहब ये क्या है, सबसे इंपॉर्टेंट है, पिछले से पिछले साल क्वेश्चन पूछा गया था, थर्ड पॉइंट है, इसके बाद अडेप्टेशन पढ़ेंगे and will be done with this lecture. Biogeochemical cycle, जैसा कि इसका नाम है बायो जियोकेमिकल, बायो का मतलब है लाइफ, जियोकेमिकल का मतलब है केमिकल, और ये लाइफ और ये जो हमारा Ecosystem है इसके साथ कुछ साइकिल्स हैं जो कॉन्टिन्यूअसली चलते जा रहे हैं। And these chemical biogeochemical cycles are necessary, these biogeochemical cycles are necessary for the survival or for the maintenance and the sustenance, sustenance of this entire ecosystem. Why I am saying so? Because when we talk about the various cycles such as carbon cycle or water cycle, we are taking certain things from the nature and we are giving back the nature certain things. With this, uh, an equilibrium is being maintained in this entire nature, because whatever we take from this nature, we gives that thing back to the nature. This is the primary principle of the ecology. And इसी ecology के प्रिंसिपल को हमने खराब किया because we introduced plastic in it. <coughs> I'm sorry, plastic एक ऐसी चीज है जो कि इस नेचर से जाने वाली नहीं है, कभी नहीं जाएगा प्लास्टिक इस नेचर से, मैं बता रहा हूं तुम्हें। अब वो नहीं जाएगा, क्यों नहीं जाएगा? क्योंकि वो डीकंपोज नहीं हो सकता। ये ह्यूमन इंटरवेंशन है नेचर के साथ। I hope you got my point. अब ऐसे ही करके बहुत सारे साइकिल्स का डेवलपमेंट होता है। अब जो ये साइकिल्स हैं, इन साइकिल्स के अंदर हमें क्या-क्या पढ़ना है वो मैं बता देता हूं, ध्यान से समझना। बहुत ही डिफिकल्ट लैंग्वेज लिखी हुई है बुक में, बट स्टिल हम इसको बहुत आसानी से समझने की कोशिश करेंगे। जब हम बायोजियोकेमिकल साइकिल की बात करते हैं, so I am always firmed with one thing that this cycle has two words. In words का ब्रेकडाउन करना सीखें। बायो, बायो का मतलब लाइफ है और जियोकेमिकल यानी कि कुछ केमिकल्स हैं जो लाइफ यानी कि हमारे और ऑर्गेनिजम्स के थ्रू इस नेचर के अंदर क्या कर रहे हैं, ट्रांसपोर्ट हो रहे हैं और वापस उससे इस लाइफ तक आ रहे हैं। इन्हीं साइकिल्स को हम पढ़ने की कोशिश करेंगे। यानी कि जब हम इन साइकिल्स को पढ़ेंगे तो इसमें ऑर्गेनिजम्स और ये हमारा नेचर दोनों शामिल होंगे। जब हम, अ, इंटरेक्शन पढ़ रहे थे तब हमने दोनों सिर्फ ऑर्गेनिज्म देखे। जब हम बात कर रहे थे इकोलॉजिकल सक्सेशन की तब हम ओवरऑल सारे Ecosystem की बात कर रहे थे। यहां पे हम पूरे नेचर की बात कर रहे हैं। जहां पे आप देखेंगे इन साइकिल्स को, इन साइकिल्स को दो हिस्सों में बांटा जाता है। पहला साइकिल ऐसे होते हैं जिनको गैसियस साइकिल की संज्ञा दी जाती है एंड सेकंड साइकिल्स आर दो साइकिल्स जिन्हें सेडिमेंट्री साइकिल की संज्ञा दी जाती है। गैसियस साइकिल और सेडिमेंट्री साइकिल। गैसियस साइकिल वो साइकिल है जो कि डिपेंड करते हैं जिनका रिजर्वॉयर, जिनका स्टोर हाउस कौन है।
ऐसे साइकिल्स जिनका स्टोर हाउस एटमॉस्फेयर है, ऐसे साइकिल्स जिनका स्टोर हाउस एटमॉस्फेयर है या ओशियंस है, उन्हें हम बोलेंगे गैसियस साइकिल। ऐसे साइकिल्स जिनका रिजर्वॉयर या स्टोर हाउस कोई सेडिमेंट्री रॉक है, कोई रॉक्स हैं, उनको हम बोलते हैं सेडिमेंट्री साइकिल। अगर किसी भी एक साइकिल का रिजर्वॉयर, अब मैं आपसे पूछूं कि कार्बन साइकिल, तो कार्बन डाइऑक्साइड रिजर्वॉयर कौन है? एटमॉस्फेयर। मैं आपसे पूछूं ऑक्सीजन, रिजर्वॉयर कौन है? Atmosphere. Nitrogen reservoir is atmosphere. उसके बाद वाटर वेपर है तो रिजर्वॉयर एटमॉस्फेयर। इसलिए इन साइकिल्स को हम किसकी संज्ञा देते हैं? गैसियस साइकिल की संज्ञा देते हैं। अब मैं पूछूं सल्फर, सल्फर लार्जली प्रेजेंट होता है सल्फेट रॉक्स के अंदर, तो उसका साइकिल कौन है? सेडिमेंट्री। रिजर्वॉयर कौन है? रॉक है। फास्फोरस रिजर्वॉयर कौन है? फॉस्फेट रॉक्स, इसलिए उनको सेडिमेंट्री साइकिल की संज्ञा दी जाती है। जब हम गैसियस साइकिल की बात करेंगे तो यहां पे कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और वाटर साइकिल ये आएंगे। बट मैं वाटर साइकिल की बात तो नहीं करूंगा, बचपन में ही पढ़ाया जाता है हाइड्रो जो साइकिल होता है जिसमें पानी आया कहां गया कहां, ठीक है भाई, मॉइस्चर आया, फिर बादल बने, बारिश आई, बारिश से नदियों में गया, नदियों से इवेपोरेट हुआ, फिर चला गया। ये बातें हमें नहीं करनी है, ठीक है। अब स्टोर हाउस की जब हम बात करते हैं रॉक्स की, तो यहां पे आपको दो साइकिल दिखाई देंगे, दैट इज सल्फर। सल्फर के बाद यहां पे आपको दूसरा साइकिल दिखाई देता है फास्फोरस। बट यहां पे ना एक छोटा सा बहुत ही बढ़िया ट्विस्ट है, मजा आ जाएगा जान के, बस be with me for few minutes. C N O W, C N O cycle जो है ये रिजर्वॉयर एटमॉस्फेयर, ठीक है सर, कोई दिक्कत नहीं है। अब इनमें एक बात बताओ, कार्बन डाई जैसे पानी है, पानी का साइकिल लिया आपने, वाटर वेपर हमारे एटमॉस्फेयर में आया, एटमॉस्फेयर से कंडेंसेशन हुआ, बादल बने, बारिश आई, बारिश से वापस इवेपोरेशन हुआ और ये साइकिल चलता जा रहा है। These cycles are comparatively fast, ये थोड़े साइकिल्स क्या होते हैं, फास्ट होते हैं। जबकि यहां पे जब हम सेडिमेंट्री साइकिल पे बात करेंगे तो ये बहुत स्लो होते हैं। इसको आप थोड़े समय में जब मैं फास्फोरस और सल्फर साइकिल समझाऊंगा तो बहुत अच्छे से जान भी पाएंगे ऐसा क्यों है। बट इसको ये समझ लें कि अगर मान लो कोई भी एक सल्फेट की रॉक, फास्फोरस की रॉक है, ये रॉक है, अब इस रॉक को पहले तो इस रॉक का क्या होगा, डिसइंटीग्रेशन होगा। डिसइंटीग्रेशन होके ये रॉक का जो फास्फोरस मिनरल है वो कहां जाएगा, सॉइल के पास जाएगा। सॉइल से कहां जाएगा सर, प्लांट में जाएगा।
प्लांट से कहां जाएगा सर? यहां पे किसी ना किसी तरीके से प्लांट अगर नीचे टूटा तो यहां पे प्लांट से रन ऑफ होके वापस जाएगा, फिर वापस इस रॉक में। कितना भारी भरकम समय लगने वाला है। वेदरिंग होगी, इरोजन होगा, सॉइल में जाएगा, प्लांट्स के द्वारा अब्जॉर्ब होगा, फिर उससे कोई खाएगा, फिर उसको खाने के बाद उसको एक डंग आएगा, उसका एक्सक्रीटा होगा, फिर उसके ऊपर से कोई नदी बह गई, उसको आगे ले गई, नदी बह के अपनी ट्रिप अपनी एक मेन स्ट्रीम में जाएगी, मेन नदी समुद्र में जाएगी, वहां पे वो सारा इकट्ठा होगा, फिर उसके ऊपर प्रेशर लगेगा, फिर वो रॉक बनेगा। कितना लंबा प्रोसीजर है। This is the comparatively slower cycle in nature. दूसरा, यहां पे जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है, यहां पे आप देख सकते हैं कि ये क्विक एंड फास्ट होते हैं, ये स्लो होते हैं। यहां पे कार्बन, हाइड्रोजन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन, यहां पे फास्फोरस और सल्फर साइकिल के रूप में आपको देखने को मिलेगा। अब मैं पहला साइकिल जो कि मैंने फटाफट आपको बता दिया है, जैसे कि आपने साइकिल कंप्लीट करना है। साइकिल कंप्लीट करने के लिए, साइकिल कंप्लीट करने के लिए आपको दो तीन चीजों की जरूरत है। सबसे पहले तो कोई चीज कहीं से आएगी, कहीं स्टे करेगी और कहीं वापस जाएगी, यही तो साइकिल होता है, ठीक है। मान लो मैंने आपको इसको सबसे अच्छे से आपको वाटर साइकिल से ही समझा सकते हैं। मान लो यहां पे एक पेड़ है, ठीक है, अब पानी तो एग्जिस्ट करता ही है और यहां पे ओशियन भी है, कोई नदी भी है, ठीक है। इस नदी से पानी का क्या हुआ? इवेपोरेशन, इवेपोरेशन हुआ, ठीक है सर। इवेपोरेशन से वाटर ऐड हो गया कहां पे? वाटर वेपर ऐड हो गया एटमॉस्फेयर में। सर यहां से भी वाटर वेपर ऐड होगा इवेपो ट्रांसपीरेशन से। आपने ये प्रोसेस सुना होगा, जो पौधे हैं वो भी तो ट्रांसपीरेशन करते हैं, वहां से भी ये चला गया। अब वाटर वेपर ऊपर उठा, सर क्या बन गए? बादल, क्लाउड्स बन गए। क्लाउड से ये वापस कहां पे आ गया? सर नीचे आ गया। वापस कहां पे आ गया? नीचे आ गया। सो जैसे ऊपर गया, ऊपर से वापस नीचे, फिर नीचे से ऊपर, ऊपर से नीचे, इस तरीके से जो ये साइकिल चलता रहता है, इसे ही हम, इसे ही हम बायोजियोकेमिकल साइकिल्स के नाम से जानते हैं। याद रखना है कि जो गैसियस साइकिल है वो कौन से हैं? Carbon, nitrogen, oxygen, hydrogen, hydrogen यानी कि पानी। फिर आप आ जाओ उधर, फॉस्फोरस और सल्फर सेडिमेंट्री साइकिल है। यहां पे एक चीज पूछी जाती है, फॉस्फोरस और सल्फर दो भले ही सेडिमेंट्री साइकिल हैं, बट इसके अंदर कंप्लीट सेडिमेंट्री साइकिल फॉस्फोरस है। कंप्लीट एकदम बेहतरीन फॉस्फोरस सेडिमेंट्री साइकिल है। सल्फर क्यों नहीं है? क्योंकि सल्फर का कुछ अमाउंट सल्फर डाइऑक्साइड के रूप में, हाइड्रोजन सल्फाइड के रूप में गैसियस अवस्था में भी तो मिलता है, गैसियस अवस्था में भी तो मिलता है। इसीलिए sulphur complete cycle complete sedimentary नहीं है, लार्ज भाग उसका, large part of sulphur cycle is sedimentary, but smaller part also contains the gaseous component. एक बात।
यहां पे आए कार्बन, कार्बन का लार्ज भाग तो कार्बन डाइऑक्साइड गैसियस साइकिल के रूप में ही है, बट आप एक बात बताओ कि जब कार्बन कोई प्लांट वेजिटेशन बरी हो गया, दब गया और ये बन गया क्या, कोयला, कोयले के अंदर भी क्या है, कार्बन, ये भी क्या है, एक रॉक ही तो है। तो इसका लार्ज भाग तो गैसियस ही है, but small amount is the sedimentary in nature. ये खूबसूरती है। यूपीएससी ने सवाल पूछा था, which among the following is the sediment, is the part of sedimentary cycle. Phosphorus और सल्फर अगर दोनों होंगे तो आंसर क्या होगा, फॉस्फोरस होगा, ठीक है। और अगर फॉस्फोरस नहीं है, बाकी सब है, तो सल्फर अगर है तो sulphur would be the answer. ये है तरीका समझने का। चलिए अब आ जाएं हमारे अगले पार्ट के ऊपर। बायोजियोकेमिकल साइकिल की कुछ टर्म्स हैं जो कि मैं आपको बता देता हूं। <clears throat> सेवरल की कंपोनेंट्स और parts of the biogeochemical cycle. What are these parts? Let's try and understand. सबसे पहला पार्ट है रिजर्वॉयर और पूल्स। बहुत सारे रिजर्वॉयर हो सकते हैं, जो फॉसिल रॉक्स हैं वो भी एक रिजर्वॉयर हो सकती हैं। उसके साथ साथ आपको सॉइल हो गई, रॉक्स हो गई, एटमॉस्फेयर हो गया, ये सारे क्या हैं, वेजिटेशन हो गया, these all act as the reservoir. On the other hand flux और पाथवेज। फ्लक्स और पाथवेज का मतलब कि जब ये साइकिल चल रहा है तो इसका पाथ क्या है, इसका रास्ता क्या है। जैसे कि मान लो कोई भी एक फॉस्फोरस की रॉक थी, ये रॉक इसका क्या हुआ, रिजर्वॉयर। अब इसका पाथवे क्या होगा, इस रॉक की होगी weathering. I hope you know what weathering is. Please, uh, अगर आपको नहीं पता है तो आप थोड़ा सा इसके बारे में जानकारी हासिल कर लें, क्योंकि ये जियोग्राफी का एक स्पेसिफिक टॉपिक है। वेदरिंग होगी, वेदरिंग होके इसका क्या बनेगा, ये कहां ऐड होगा, सॉइल के अंदर होगा, फिर आगे चलेगा, फिर फाइनली वापस जाके वापस रॉक के अंदर आएगा, तभी तो साइकिल कंप्लीट हुआ। अब जो ये बीच वाला जो भी स्टेज है, ये सारे कहलाते हैं फ्लक्स और दी पाथवेज। जिन जिन प्रोसेसेस के थ्रू, जिन जिन पाथवेज के थ्रू ये पूरा साइकिल हो रहा है, ये सारा साइकिल कहलाता है, ये सारा पाथवेज कहलाता है। चाहे जैसे नाइट्रोजन साइकिल के अंदर मैं आपको बताऊंगा नाइट्रिफिकेशन, डीनाइट्रिफिकेशन, असिमिलेशन, अमोनिफिकेशन, वो सारे यहां पे कवर हो जाएंगे। चलो इसके बाद है एक्सचेंज प्रोसेस। एक्सचेंज प्रोसेस का मतलब जब ये पाथवे चल रहा है तब इसके कारण एक्सचेंज चल रहा है। जैसे मान लो फोटोसिंथेसिस, कार्बन डाइऑक्साइड का एक्सचेंज हुआ है ना, क्या एक्सचेंज हुआ, कार्बन डाइऑक्साइड लिया, ऑक्सीजन दिया। This is the part of the photosynthesis process, this is the part of the exchange process.
जहां पे कार्बन डाइऑक्साइड का क्या हो रहा है, एक्सचेंज हो रहा है। ओशियंस के अंदर क्या हो रहा है, अब मान लो ये समुद्र है, समुद्र के अंदर जो भी प्लांट्स हैं ये कार्बन डाइऑक्साइड को क्या कर रहे हैं, एब्जॉर्ब कर रहे हैं और ऑक्सीजन को क्या कर रहे हैं, बाहर फेंक रहे हैं। उसके साथ साथ जब ये प्लांट रेस्पिरेशन करेंगे तब भी तो कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर फेंकेंगे। तो ये है एक्सचेंज प्रोसेस। फिर आते हैं बायोलॉजिकल processes, जैसे कि कोई भी नाइट्रोजन फिक्सेशन करने का काम कोई बैक्टीरिया कर रहा है, ठीक है, जिसके अंदर बैक्टीरिया का कोई काम है, न्यूट्रिएंट साइक्लिंग का कोई काम है, जिसके अंदर लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो हैं वो एक क्रूशियल रोल प्ले करते हैं, वो है biological processes. Then we have geochemical. Yes, मैंने पहले ही बता दिया, बायोलॉजिकल मतलब लाइफ, जियोकेमिकल मतलब कोई activity, weathering, erosion, sedimentation, volcanism, ये साइकिलिंग प्रोसेस, पाथवेज, ये सारे processes जियोकेमिकल processes हैं। और उसके अंदर हम भी तो अपना इन्फ्लुएंस करते हैं जो कि इस पूरे प्रोसेस को ऑल्टर करने का काम करता है, यानी कि एंथ्रोपोजेनिक इन्फ्लुएंस। मैंने इंडस्ट्री लगाई, कार्बन को निकाला, इंडस्ट्री लगा के कार्बन डाइऑक्साइड उड़ा दिया बाहर, एंथ्रोपोजेनिक इन्फ्लुएंस है ना। तो ये है सारा का सारा प्रोसेस। सबसे पहले रिजर्वोयर पता होना चाहिए, रिजर्वोयर के बाद बीच के जो पाथवेज हैं उन पाथवेज में क्या प्रोसेस हो रहे हैं, एक्सचेंज प्रोसेस हो रहे हैं। उन पाथवेज में बायोलॉजिकल रोल है, क्रूशियल रोल कौन प्ले कर रहा है, लिविंग ऑर्गेनिज्म, तो बायोलॉजिकल processes हैं। अगर वहां पे वेदरिंग इरोजन हो रही है तो जियोकेमिकल प्रोसेस है, वहां पे ह्यूमंस का इन्फ्लुएंस है तो एंथ्रोपोजेनिक इन्फ्लुएंस है। ये सारे आम आपको देखने पड़ेंगे, ठीक है। है इतनी भारी भरकम लैंग्वेज, इतना आसान है, पांचवें क्लास में पढ़ा जाता है। चलो आ जाओ वापस, और यहां पे देखते हैं टाइप्स ऑफ बायोजियोकेमिकल साइकिल। ये मैंने पहले ही बता दिया, गैसियस साइकिल जिसके अंदर <clears throat> cycle through the atmosphere in gaseous form, atmosphere is the reservoir. Then इसके पार्ट कौन है, carbon, nitrogen, oxygen. Then sedimentary cycle, phosphorus और सल्फर। सबसे पहले हम क्या पढ़ेंगे, गैसियस साइकिल। गैसियस साइकिल में सबसे पहला साइकिल कौन सा है, कार्बन साइकिल। अब आपको पता है कार्बन साइकिल के दो रिजर्वॉयर हैं, मैंने आपको पहले ही बता दिया। पहला रिजर्वॉयर तो कार्बन डाइऑक्साइड के रूप में कौन है, एटमॉस्फेयर है। दूसरा रिजर्वॉयर कौन है, फॉसिल फ्यूल्स। दूसरा रिजर्वॉयर कौन है, फॉसिल फ्यूल। अब यहां पे इसको ऐसे समझ लो कि ये जो कार्बन डाइऑक्साइड है ये तो फॉसिल फ्यूल है, इस फॉसिल फ्यूल के अंदर ये कैद है, ये फॉसिल फ्यूल के अंदर कैद है। उसके बाद यहां पे आपको कार्बन डाइऑक्साइड दिखाई दे रहा है, कहां पे, एटमॉस्फेयर के अंदर, यहां पे है। ठीक है सर, पॉइंट जीरो तीन परसेंट जानते हैं। अब ये साइकिल कहां से स्टार्ट होगा, ये रिजर्वॉयर हो गए, अब स्टार्ट होगा पाथवेज। पाथवेज के अंदर क्या होना है, एक्सचेंज processes. एक्सचेंज प्रोसेस में सबसे पहले कौन आया, मान लो ये पेड़ आया, इस पेड़ ने कार्बन डाइऑक्साइड को यूज किया, यूज करने के बाद क्या किया, फोटोसिंथेसिस। फोटोसिंथेसिस करने के बाद फोटोसिंथेसिस कर लिया, इसका क्या हो गया, ये आ गया इसके अंदर। यहां पे कौन है, मैं हूं। मैंने क्या किया, एक्सहेल किया, कार्बन डाइऑक्साइड बाहर चला गया, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, ये कार्बन डाइऑक्साइड जो यहां पे स्टोर्ड था इसको निकाला और यहां पे थर्मल पावर प्लांट में क्या बना दी, बिजली बना दी, यहां पे बिजली बना दी। और जब बिजली बनाई तो यहां से वापस क्या चला गया, कार्बन डाइऑक्साइड। तो क्या चल रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड चल रहा है। अब इसके बाद ये पेड़ जिसने इस कार्बन डाइऑक्साइड को क्या किया था, एब्जॉर्ब किया था, अब यहां से ये क्या करेगा, मान लो, मान लो ये पेड़ गिर गया नीचे, ये पेड़ नीचे गिर गया, ये पेड़ जब नीचे गिरा, दब गया नीचे, नीचे दब गया, वापस क्या बना लिया सर, कोल बना लिया। क्या साइकिल कंप्लीट हुआ सर? हाँ, यहां से लिया, यहां स्टोर किया, यहां से वापस निकाला, ऊपर गया, यहां आ गया, खत्म कहानी। भाई यही तो गेम है, यही तो गेम है। जो मैंने यहां पे कार्बन डाइऑक्साइड दिया वो भी ये यूज कर रहा है, और ये मेरे को बदले में क्या दे रहा है, ऑक्सीजन भी दे रहा है। ऑक्सीजन का कोई लेना देना नहीं है। तो that is how a cycle is going on. बस the difference that you need to remember here in carbon cycle is this fossil fuel. इसीलिए अगर मैं आपसे पूछूं कार्बन साइकिल क्या सबसे फास्ट होगा, नहीं, कार्बन साइकिल का भी एक छोटा रूप ऐसा है जो कि क्या है, थोड़ा स्लो है। क्यों? क्योंकि यहां पे फॉसिल फ्यूल है। और दूसरी बात, यही फॉसिल फ्यूल जो दबा हुआ था जिसको हमने निकाल दिया और निकाल के कहां रख, कहां फेंक दिया, इस पूरे एटमॉस्फेयर के अंदर। जब इसको निकाल के एटमॉस्फेयर में ज्यादा डाल दिया तो क्या हमने इस साइकिल को जो पहले दबा हुआ था, जो पहले कार्बन दबा हुआ था, उसको हमने क्या कर दिया, इम्बैलेंस क्रिएट कर दिया। उसी का तो आज हम नुकसान देख रहे हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड का अमाउंट क्या होता जाएगा, इंक्रीज होता जाएगा, जिसकी वजह से आपको आजकल ग्लोबल वार्मिंग दिखाई देगी। ये होता है कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी, जहां पे आपको समझ में आना चाहिए कि ये सिर्फ साइकिल नहीं है, इस कार्बन साइकिल का सिग्निफिकेंस है ग्लोबल वार्मिंग के साथ। Because whatever is being trapped in the form of fossil fuels, whatever is being trapped in the form of rocks, these trapped fossil fuels and rocks के अंदर carbon, when it will be released in the atmosphere, जब ये रिलीज किया जाएगा एटमॉस्फेयर के अंदर, तब ये क्या क्रिएट करेगा, गर्मी क्रिएट करेगा और इम्बैलेंस क्रिएट करेगा। चलिए आ जाएं वापस कार्बन साइकिल। अच्छा, कार्बन साइकिल यही है हमारे पास, नोट्स में नहीं है। फ्लो processes के अंदर फोटोसिंथेसिस, मैंने ये, मैं ये बार-बार वर्ड क्यों बोलूं कि फोटोसिंथेसिस में कार्बन डाइऑक्साइड आता है और जो रेस्पिरेशन करेगा प्लांट उससे कार्बन डाइऑक्साइड वापस जाएगा और कुछ भाग दब गया उसको हमने निकाल के बाहर फेंक दिया। तो फोटोसिंथेसिस, रेस्पिरेशन, उसके बाद अगला पार्ट क्या है, डीकंपोजिशन। मैंने बता दिया आपको डीकंपोजिशन। फिर आ गया कंबशन यानी कि जला देना। फिर उसके बाद वेदरिंग, वेदरिंग मतलब जो भी लाइमस्टोनिक रॉक्स होती हैं वो भी कार्बन को रिलीज करती हैं। फिर ये बरी हो गया, बरियल हो गया, सेडिमेंटेशन हो गया, वहां से भी कार्बन नीचे चला गया, वोल्केनिक एक्टिविटी हुई, बाहर आ गया। सो ये सारे के सारे क्या हैं, इसके पाथवेज हैं जो कि आपको दिखाई दे रहे हैं, जिसमें एटमॉस्फेयर से एक्सचेंज है, एटमॉस्फेयर ओशियन से एक्सचेंज है और बायोस्फीयर और जियोस्फीयर से एक्सचेंज है, जिसमें carbon is transferred between the living organism and soil, carbon is transferred between atmosphere and ocean, carbon is transferred between atmosphere and terrestrial vegetation. बस बड़ी-बड़ी बातें लिखी हुई हैं और कुछ नहीं है इसके अंदर। अब यहां पे अगला जो साइकिल है वो है नाइट्रोजन साइकिल। सबसे डिफिकल्ट होता है समझना। इसके रिजर्वॉयर रिजर्वॉयर की हम कोई बात नहीं करने वाले हैं जो यहां पे लिखा हुआ है। हम बात करेंगे सिंपल सीधा स्ट्रेट फॉरवर्ड शब्दों में, जहां से सवाल आता है, यूपीएससी पूछता है। वो सवाल ये है कि नाइट्रोजन साइकिल क्या है। मैं आपको इसकी एक तस्वीर दिखाता हूं जिससे क्लैरिटी ऑफ थॉट आ जाएगा कि नाइट्रोजन साइकिल क्या है। अरे नहीं है, नाइट्रोजन साइकिल की इमेज नहीं डाली, I have inculcated. चलो कोई बात नहीं, नाइट्रोजन साइकिल इमेज की जरूरत नहीं है क्योंकि अब हमारे पास ब्रह्मास्त्र है। वो ब्रह्मास्त्र है ये। देखो, सबसे इंपॉर्टेंट बात, नाइट्रोजन हमारे एटमॉस्फेयर में फ्रीली अवेलेबल है, बट ये जो फ्री अवेलेबल नाइट्रोजन है इसको प्लांट्स डायरेक्टली यूटिलाइज नहीं कर सकते। अगर प्लांट्स इसको डायरेक्टली यूटिलाइज नहीं कर सकते तो आपको ये चीज समझनी पड़ेगी कि इस नाइट्रोजन का इस्तेमाल किया कैसे जाए, ये साइकिल के रूप में काम कैसे करेगी। ये साइकिल के रूप में जब काम करती है तब उसमें आपको रोल दिखाई देगा बहुत सारे बैक्टीरियाज का और बहुत सारे प्लांट्स का। तो आज हम समझने जा रहे हैं what exactly this nitrogen cycle is. देखो जी, सबसे पहला इस साइकिल का रोल क्या है। यहां पे जो शुरुआत हुई है वो हुई है नाइट्रोजन से। नाइट्रोजन कहां पे है? एटमॉस्फेयर में। ठीक है सर, एटमॉस्फेयर में है। इस एटमॉस्फेयर से डायरेक्टली तो ये नाइट्रोजन प्लांट्स के द्वारा लिया नहीं जा सकता। डायरेक्टली ये जो नाइट्रोजन है ये प्लांट्स तक नहीं जा सकता, यहां तक ही डायरेक्टली तो जा नहीं सकता। तो इसको बीच में से कुछ क्या करने पड़ेंगे, processes से गुजरना पड़ेगा। जैसे कि जब आप नाइट्रोजन को प्लांट्स तक पहुंचाना चाहते हैं तो सबसे पहले ये कन्वर्ट होता है अमोनिया के अंदर। सबसे पहले किसमें कन्वर्ट होता है? अमोनिया के अंदर। ये जो अमोनिया के अंदर इसका कन्वर्जन है, इसको करने के लिए रिस्पॉन्सिबल बैक्टीरियाज आपके सामने लिखे हुए हैं। यही सवाल है, बाकी कुछ नहीं है, यही सवाल है। कौन कौन से बैक्टीरिया? सबसे पहला काम राइजोबियम। राइजोबियम आपको पता है जो लेग्यूमिनस क्रॉप्स होते हैं उनके साथ सिम्बायोटिक रिलेशन में रहता है। राइजोबियम अमोनिया में बदल देगा। और कौन कौन से लेग्यूमिनस क्रॉप्स के अलावा भी तो कोई बैक्टीरियाज होते होंगे। हाँ जी सर, एरोबिक एजोटोबैक्टर, यानी कि ऐसे बैक्टीरिया जो कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में काम करते हैं, एरोबिक एजोटोबैक्टर।
फिर एनारोबिक क्लोस्ट्रीडियम, जहां पे ऑक्सीजन ना हो वहां पे, वहां पे एनारोबिक बैक्टीरिया यानी कि क्लोस्ट्रीडियम काम करेगा। उसके साथ साथ यहां पे रोडोस्पिरिलम भी काम करता है। रोडोस्पिरिलम, ये सारे बैक्टीरियाज हैं। ओशियन के अंदर कौन करेगा सर? नॉस्टॉक, एनाबिना और स्पिरुलिना। नॉस्टॉक, एनाबिना, स्पिरुलिना, ये तीन ऐसे बैक्टीरियाज हैं जो कि ओशियंस के अंदर, और ये जो ऊपर लिखे हुए हैं चार जो कि लैंड के अंदर, टेरेस्ट्रियल Ecosystem के अंदर नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट करते हैं। क्या काम पूरा हो गया? नहीं सर, काम पूरा नहीं हुआ। अमोनिया से इसको बदला जाता है नाइट्राइट में। ये जो पूरा प्रोसेस है, इस पूरे प्रोसेस को बोला जाता है, इस पूरे प्रोसेस को बोला जाता है नाइट्रोजन फिक्सेशन। इसको ही हम क्या कहते हैं? नाइट्रोजन फिक्सेशन। ताकि हम जो एटमॉस्फेयर की नाइट्रोजन है उसको फिक्स कर दें, कहां तक जाने के लिए? प्लांट्स तक लेके जाने के लिए। इसी को नाइट्रोजन फिक्सेशन का नाम दिया जाता है। सो, सबसे पहले नाइट्रोजन, नाइट्रोजन से गया अमोनिया, अमोनिया से गया वो नाइट्राइट, नाइट्राइट से वो जाएगा नाइट्रेट। अरे बाबा रे बाबा, सबसे पहले अमोनिया, अमोनिया तक आ गया सर, हाँ जी यहां तक समझ में आ गया। कौन काम कर रहा है सर? इसके अंदर राइजोबियम काम कर रहा है, इसके अंदर एरोबिक एजोटोबैक्टर काम कर रहा है, क्लोस्ट्रीडियम, इसके अंदर रोडोस्पिरुलम, इसके अंदर एनाबिना, स्पिरुलिना, नॉस्टॉक, ये सारे पूछे गए हैं UPSC के द्वारा पहले भी। फिर अमोनिया से नाइट्राइट कन्वर्ट होगा। अमोनिया को भी प्लांट नहीं ले रहे हैं भाई, कैसे बावले हो गए हैं। नाइट्राइट में जब जाएगा तब इसके अंदर आपको नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोकोकस, ये दो बैक्टीरियाज दिखाई देंगे, नाइट्रोसोमोनास और नाइट्रोकोकस, जो कि अमोनिया से नाइट्राइट में जाएंगे। नाइट्राइट से नाइट्रेट में जाने के लिए एक बैक्टीरिया है, that is Nitrobacter. Nitrobacter, nitrite से नाइट्रेट जाएगा कौन? नाइट्रोबैक्टर। अब जैसे ये नाइट्रोबैक्टर तक पहुंचा, यानी कि प्लांट्स को, अब प्लांट्स ने किसको यूटिलाइज करना है? प्लांट्स ने यूटिलाइज करना है सर नाइट्रेट को। प्लांट्स ने इसको क्या कर लिया? कंज्यूम कर लिया। प्लांट्स ने अब नाइट्रोजन को कंज्यूम कर लिया। इतनी जद्दोजहद के बाद, इतनी जद्दोजहद के बाद प्लांट्स नाइट्रोजन से अमोनिया, अमोनिया से नाइट्राइट, नाइट्राइट से नाइट्रेट, इनको क्या कर लिया इसने, प्लांट्स ने क्या कर लिया? कंज्यूम कर लिया। अब यहां पे जब इसने कंज्यूम किया है तब अब प्लांट के द्वारा ये तो आ गया रिजर्वॉयर से प्लांट के अंदर, प्लांट से वापस रिजर्वॉयर के अंदर जाने के लिए एक बैक्टीरिया की जरूरत है, that is Pseudomonas, that is what we call as Pseudomonas. इसकी वजह से ये कहां आ जाएगा? वापस नाइट्रोजन के रूप में आ जाएगा। कैसे आएगा? जब ये प्लांट के अंदर गया, देख लो यहां पे, आ, नहीं। जब ये प्लांट के अंदर गया, प्लांट के अंदर जाने के बाद, प्लांट के अंदर जाने के बाद इस प्लांट को कोई खाएगा, मान लो किसी पक, आ, किसी एनिमल ने आके खाया, उसका जो डंग हुआ, उस डंग से, उस डंग से जो प्रोसेस होंगे, वहाँ से ये वापस कहाँ जाएगा, वहाँ से ये वापस कहाँ जाएगा, एटमॉस्फेयर के अंदर। So this is something we call as the nitrogen cycle. Let's come back here. अब यहाँ पे हम देखते हैं कौन-कौन काम कर रहा है फ्लो processes के अंदर। नाइट्रोजन फिक्सेशन, फिक्सेशन के अंदर nitrogen gas in the atmosphere is first converted to the ammonium ions और अमोनिया। फिर नाइट्रोजन फिक्सिंग बैक्टीरिया, मैंने सारे बता दिए आपको, भले यहाँ पे नहीं लिखे हुए हैं। फिर उसके बाद नाइट्रिफिकेशन, अमोनिया किसमें जाएगा, नाइट्रोजन फिक्सेशन किसके अंदर, नाइट्राइट के अंदर, नाइट्राइट। फिर नाइट्राइट से कहां जाएगा, नाइट्राइट से वो जाएगा नाइट्रेट के अंदर, नाइट्राइट से कहां जाएगा, नाइट्रेट के अंदर। तब जाके इसका क्या होगा, तब जाके इसको ग्रहण किया जाएगा बाय the plant. अब इसके बाद जब ये प्रोसेस हो रहा है नाइट्रिफिकेशन, नाइट्रेट, नाइट्रिफिकेशन हो रहा है, तब नाइट्रिफिकेशन की जगह पे अगर डीनाइट्रिफिकेशन हो गया, कुछ बैक्टीरियाज वहाँ पे डीनाइट्रिफिकेशन भी करते हैं, वही डीनाइट्रिफिकेशन करने वाले जो बैक्टीरियाज हैं उन्हीं को, उन्हीं की मदद से ये वापस नाइट्रोजन कहाँ चला जाएगा, एटमॉस्फेयर के अंदर। So let me show you with the help of one, uh, major thing that we call as nitrogen cycle. थोड़ा आसान हो जाएगा आपके लिए समझना भी नाइट्रोजन साइकिल। चले, नाइट्रोजन साइकिल का सबसे अच्छा इमेज जो हम देख सकते हैं यहाँ पे वो कौन सा है, this, this is the best image. इसको थोड़ा ध्यान से देखें। यहाँ पे I am trying to figure it out कि इमेज का साइज बड़ा हो जाए। बहुत बढ़िया, चलो देखें। सबसे पहले जो ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन थी, इस नाइट्रोजन का nitrogen fixing bacteria rhizobium, rhizobium ने क्या किया, इसको क्या कर दिया, इसको क्या कर दिया, लिविंग रूट नोड्यूल तक पहुँचा दिया। चलो फिर नाइट्रिफिकेशन, नाइट्रिफिकेशन ये बन गया अमोनिया, अमोनियम आयन से बनेगा नाइट्रिफिकेशन नाइट्राइट। यहाँ तक जो बैक्टीरिया काम कर रहे थे वो बैक्टीरिया कौन से थे बच्चा, वो बैक्टीरिया थे स्पिरुलिना, नॉस्टॉक, एजोटोबैक्टर, है ना, वो नाइट्राइट्स तक ले आए। फिर नाइट्राइट से आगे नाइट्रेट, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, नाइट्राइट से नाइट्रेट, यहाँ पे नाइट्रोबैक्टर, अमोनिया से नाइट्राइट नाइट्रोसोमोनास, अमोनिया से, अमोनिया से नाइट्राइट नाइट्रोसोमोनास, फिर यहाँ से नाइट्रेट यहां से नाइट्रेट, नाइट्रोबैक्टर, नाइट्रेट को किसने यूज कर लिया? प्लांट ने। प्लांट ने यूज कर लिया, उसको खाया किसने? इस, आ, इस पूरे के पूरे रैबिट ने। जब इसने खाया इसको, तब इसका क्या हो गया? इसने डंग किया, मतलब इसका जो एक्सक्रीटा होगा उसका क्या होगा? डीकम्पोजिशन। डीकम्पोजिशन कौन करेगा? बैक्टीरिया। डीकम्पोजिशन जब होगा तो वो क्या रिलीज करेगा? अमोनिया। क्या रिलीज करेगा? अमोनिया। अब अमोनिया से नाइट्राइट जब जा रहा था, नाइट्राइट जब जा रहा था, तब यहां से नाइट्रीफाइंग होने की जगह पे अगर डीनाइट्रिफिकेशन हो गया, यहां पे जब नाइट्रीफाइंग की जगह से डीनाइट्रिफिकेशन हो गया तो ये वापस कहां आ जाएगा? डीनाइट्रिफिकेशन, अमोनिया से डीनाइट्रिफिकेशन होके कहां ऊपर आ जाएगा? एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन के अंदर। This is what the nitrogen cycle is. यहां पे सबसे जरूरी और महत्वपूर्ण बात जो हमें याद रखनी है वो है ये, that is aerobic, anaerobic, Rhodospirillum, Nostoc, Anabaena, Spirulina, Nitrosomonas, Nitrococcus, Nitrobacter, Pseudomonas, है ना। ये वो बैक्टीरियाज हैं जो नाइट्रेट से नाइट्रोजन लेके आ रहे हैं, डीनाइट्रिफिकेशन कर रहे हैं। इनको आप स्यूडोमोनास के नाम से जानते हैं, इनको आप स्यूडोमोनास के नाम से जानते हैं, जो कि आप यहां पे देख सकते हैं। एक बार दोबारा इमेज आप देख लें। यहां पे जब नाइट्रेट से प्लांट में जाना है, इसको बोला जाता है एसिमिलेशन। यहां पे जब डीनाइट्रीफाइंग बैक्टीरियाज होंगे तब इसको क्या ले जाएंगे? ऊपर ले जाएंगे। जब यहां पे नाइट्राइट से नाइट्रेट जब आया, इसके बाद या तो ये प्लांट खा लेगा या इसका डीनाइट्रिफिकेशन होके वापस नाइट्रोजन में आ गया। इसीलिए मैंने यहां पे नाइट्रेट से कुछ भाग स्यूडोमोनास के द्वारा डीनाइट्रिफिकेशन यहां पे आप ऐड भी कर सकते हैं। You can add here is the denitrification, ठीक है, इसको डीनाइट्रिफिकेशन भी कहते हैं। डन, खत्म कहानी। ये है तरीका समझने का, अदरवाइज तो घूमते रह जाओ, क्या एसिमिलेशन क्या फिक्सेशन, यहां से यहां तक ले जाना फिक्सेशन, वहां से प्लांट द्वारा खाना एसिमिलेशन, वापस आना डीनाइट्रिफिकेशन, खत्म कहानी। अब आ जाएं अगले साइकिल की ओर, दैट इज फॉस्फोरस साइकिल। बहुत आसान सा साइकिल है, भले ही जितना मर्जी बड़ा इसके अंदर दिया हो, बट हमें बहुत आसानी से समझना है। मैंने एक बात बोली थी कि जो ऐसे साइकिल्स होते हैं इनका जो आ, आ, इनका जो रिजर्वॉयर है दैट इज सेडिमेंट्री रॉक्स। अब इनका रिजर्वॉयर जब सेडिमेंट्री रॉक्स है तब देखते हैं क्या ये काम करने की कोशिश कर रहे हैं। सबसे पहले आप देखें यहां पे we have the presence of phosphate rock. Rock था, उस रॉक के अंदर फॉस्फोरस था, उस रॉक का इरोजन हुआ, वेदरिंग हुई। इरोजन होते हुए, वेदरिंग होते हुए वो कहां चला गया? रिवर्स और स्ट्रीम्स के अंदर चला गया। रिवर्स से कहां गया? ओशियंस के अंदर चला गया। ओशियंस पे डिपॉजिट होता रहा, होता रहा, होता रहा और किसका भाग बन गया? कॉन्टिनेंटल शेल्फ का।
एक दिन ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ ऊपर आई, जब ये ऊपर आई एक्सपोज हो गया किसके लिए, सन के सामने, वापस क्या हो जाएगा, इरोजन, और फिर इरोजन होते होते ये साइकिल चलता रहेगा। इतना आसान सा ये साइकिल है, है ना। अब ध्यान से समझना, देखो <clears throat> यहां पे आप ऐसा समझ लें कि आ, कहां से स्टार्ट करें, चलो यहां से स्टार्ट करते हैं। <clears throat> ये फॉस्फेट एक्सट्रैक्शन हुआ, फॉस्फेट का एक्सट्रैक्शन हुआ माइन से इरोजन विरोजन करके। जब ये फॉस्फेट फर्टिलाइजर की तरह इस्तेमाल किया गया, किसके द्वारा, प्लांट्स के द्वारा, प्लांट ने इस्तेमाल कर लिया। उसके बाद इसको किसने खा लिया, इस जीव ने खा लिया। जीव ने खाने के बाद इसका ऑर्गेनिक डिकम्पोजिशन हुआ। जैसे इसका डिकम्पोजिशन कौन करेगा, बैक्टीरिया, वो रन ऑफ होके कहां चला गया, डिसॉल्व होके वापस कहां चला गया, इसके अंदर चला गया। कहां चला गया, इस, आ, इस पूरी ओशियन के अंदर चला गया। ओशियन के अंदर इसको अपटेक कर लिया एल्गीज ने, एक्वेटिक एनिमल्स ने, उनकी डेथ हुई, ये सेडिमेंटेशन होके नीचे आके दब गया। अब एक बात बताओ, यहां से, यहां से भी मैं स्टार्ट कर सकता हूं, चलो दोबारा समझाता हूं। मरीन सेडिमेंटेशन यानी कि फॉस्फोरस का प्रेजेंस आपको ओशियन के नीचे दिख रहा है, वहां से क्रस्ट के रूप में ये ऊपर आया, इसका इरोजन हुआ, इरोजन होने के बाद ये रन ऑफ हो गया रिवर्स एंड स्ट्रीम्स के अंदर, रिवर्स एंड स्ट्रीम्स के अंदर। और कहां कहां से आ रहा है, किसी फॉस्फेट इंडस्ट्री से रन ऑफ आ गया, किसी फर्टिलाइजर प्लांट से यहां, फर्टिलाइजर इंडस्ट्री से यहां पे आ गया, किसी प्लांट के डिकम्पोजिशन से इस रिवर के अंदर आ गया, और रिवर से वापस कहां चला गया, इस ओशियन के अंदर चला गया। बेसिकली फॉस्फोरस बीच में जितना मर्जी रास्ता तय कर ले, ओशियन से आया था वहीं जाके सेडिमेंट्री रॉक में डिपॉजिट हो जाएगा। रास्ता बीच में कैसे तय करेगा, आपको पता है phosphorus act as an as a macronutrient to the soil. अब वो न्यूट्रिएंट है किसके अंदर, सॉइल के अंदर। मैंने फॉस्फोरस का छिड़काव किया इंडस्ट्री से फॉस्फेट लाके, अब उसका जब छिड़काव कर दिया तब वहां पे जो एग्रीकल्चरल रन ऑफ होगा वो रन ऑफ किसमें गया, नदी में, नदी से समुद्र में वापस डिपॉजिट हो गया। और जो प्लांट ने यूटिलाइज कर लिया, प्लांट ने जो यूटिलाइज कर लिया, जो भी प्लांट ने यूटिलाइज किया उस प्लांट का क्या हुआ, डिकम्पोजिशन हुआ। क्यों डिकम्पोजिशन हुआ, उस प्लांट को किसी एनिमल ने खाया, एनिमल ने अपना डंग यानी कि जो उसका वेस्ट होगा उसका वेस्ट का डिकम्पोजिशन हुआ, वापस कहां पे ऐड हो गया, सॉइल के अंदर ऐड हो गया, फिर वापस रन ऑफ के रूप में नदी के अंदर। कुछ नहीं है, सिंपल सा प्रोसेस है। दोबारा बता देता हूं ताकि जिंदगी में कभी डाउट आए ना। देखो <clears throat> ये कॉन्टिनेंटल शेल्फ थी जहां पे फॉस्फोरस की, फॉस्फोरस की रॉक है, ठीक है, फॉस्फोरस रॉक है। इस रॉक का क्या हुआ, इस रॉक से, फॉस्फोरस रॉक से, इसको ऐसे समझ लें, यहां पे फॉस्फोरस की रॉक है, इस फॉस्फोरस रॉक से सबसे पहले, सबसे पहले इसको क्या होगा, ये कॉन्टिनेंटल क्रस्ट ऊपर आई, ऊपर आने के बाद इसका इरोजन हुआ।
इरोजन के बाद ये कहां चली गई? रिवर के अंदर चली गई। ठीक है सर। उसके साथ साथ यहां पे इसी इरोजन के बाद इसी फॉस्फेट को किसी इंडस्ट्री में लेके जाया गया। इस इंडस्ट्री से कुछ वेस्ट के रूप में वापस कहां आ गया? इंडस्ट्री से वेस्ट के रूप में कहां आ गया? रिवर में। इस इंडस्ट्री से इसको प्लांट में डाला गया, प्लांट से किसी एनिमल ने खाया, एनिमल का डी, एनिमल का जो डंग हुआ उसका डीकम्पोजिशन हुआ, डीकम्पोजिशन होके रन ऑफ होके कहां आ गया? रिवर में। रिवर फाइनली कहां जा रही है? इस फॉस्फेट रॉक के अंदर। खत्म कहानी। This is the phosphorus cycle. Let's come back and discuss the sulphur cycle. Same process, बिल्कुल सेम, बस एक फर्क है कि सल्फर का ये जो रॉक वाला पार्ट है, आप देखेंगे ये रॉक वाला जो पार्ट है वो बिल्कुल सेम काम करता है, बट सल्फर का इस्तेमाल जब मैंने कार्बन डाइऑक्साइड, जब मैंने कोयला निकाला, कोयले को बर्न किया तो उसके अंदर सल्फर था, वो सल्फर भी क्या होगा? सल्फर डाइऑक्साइड बनके हवा में उड़ेगा, वो गैसियस पार्ट ऐड हो जाता है, बाकी कुछ भी नहीं है। बट ये भी मैं जानता हूं कि सेडिमेंट्री पार्ट, चलो मैं तुम्हें सेडिमेंट्री पार्ट बता देता हूं पहले। सेडिमेंट्री पार्ट के अंदर सबसे पहले सल्फर का डिपोजिशन है, सेडिमेंट्स है, इरोजन हुआ, इरोजन हुआ, इरोजन होके यहां पे आ गया। अब इसके अंदर जब इरोजन होके आ गया तो सबसे पहले कुछ तो यूज कर लिया, कहां पे? इन प्लांट्स के अंदर। प्लांट्स ने यूज किया, डंग गया, डंग में कहां गया? रिवर, रिवर के अंदर रन ऑफ। ठीक है सर, ये सारी कहानी जो भी आपने अभी तक, जो भी आपने बताई अभी तक, वो सारी की सारी कहानी यहां पे फॉस्फोरस की जगह किसकी कर दूं मैं? सल्फर कर दूं, कहानी सेम है। ठीक है, कहानी सेम है, सब कुछ आ गया। ठीक है, एक चीज आ गई, वो ये, इसी सल्फर को, इसी सल्फर का किसी इंडस्ट्री ने, इंडस्ट्री से यहां पे किसी इंडस्ट्री से सल्फर डाइऑक्साइड निकला, ये जो सल्फर डाइऑक्साइड निकला, अब यहां पे आपको पता है एसिड रेन होती है। एसिड रेन बोले तो सर H2SO4, ये एसिड रेन होके कहां पे आ गया? वापस नदियों में, नालों में, और वापस आके डिपॉजिट हो गया कहां पे? सल्फर के अंदर। सो जो भी H2S भी होगा, हाइड्रोजन सल्फाइड भी होगा, वो भी किसमें बदलेगा? सल्फर डाइऑक्साइड में। सल्फर डाइऑक्साइड से एसिड रेन के अंदर। सो बेसिकली जो गैसियस साइकिल है सल्फर का, ये जो गैसियस साइकिल है सल्फर का, इस गैसियस साइकिल के अंदर सल्फर डाइऑक्साइड है, ये सल्फर डाइऑक्साइड एसिड रेन के रूप में, इसके दो डिपोजिशन होते हैं, या तो वेट डिपोजिशन या ड्राई डिपोजिशन, जो मैं एसिड रेन में पढ़ाऊंगा आपको। एसिड रेन के रूप में कहां आके डिपॉजिट हो गया? ये आके डिपॉजिट हो गया कहां पे? नदियों में, और नदियों से वापस ओशियन के अंदर। ये सिंपल सा क्लैरिटी ऑफ थॉट होना चाहिए बस, और कोई पूछने वाला भी इसको इतना डिटेल में है नहीं। एनीवेज चलो ये हो गया हमारा Sulphur cycle, phosphorus cycle, reservoir, soil and sediment, volcanoes, rock, rock से वेदरिंग, वेदरिंग से इरोजन, इरोजन से डिकम्पोजिशन, रन ऑफ, ओशियन, ओशियन से वापस रॉक, खत्म। और जो बीच का गैसियस साइकिल है वो वापस आपको रिवर के अंदर जाता हुआ दिखाई दे ही जाएगा। तो ये बात हो गई बिल्कुल साइकिल्स की। और इसके बाद आता है हमारा अगला एस्पेक्ट जो हम पढ़ चुके हैं, that is, uh, that is productivity. ये पार्ट हम पढ़ चुके हैं। यहां पे अब जो हमें पार्ट पढ़ना है that is adaptation in species. बहुत ही छोटा सा एस्पेक्ट है। अगला एस्पेक्ट है, लास्ट कॉन्सेप्ट है आज की क्लास का। देखिए, जब भी हम, अ, नेचर की बात करते हैं, नेचर के अंदर बहुत सारी स्पीशीज हैं। इन स्पीशीज के अंदर, इन स्पीशीज के अंदर वेरियस अडेप्टेशन मैकेनिज्म्स एग्जिस्ट करते हैं। What are those adaptation mechanisms? पहला अडेप्टेशन मैकेनिज्म है जिसको हम बोलते हैं फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन मैकेनिज्म। यानी कि अगर मान लो मेरे को ठंड लग रही है तो मैं शिवर क्यों करता हूं? ताकि मैं अपनी बॉडी को क्या करूं, अडेप्ट कर सकूं। मेरे को अगर इस नेचर के अंदर, इस ecosystem के अंदर सर्वाइव करना है तो कुछ ऐसे डेवलपमेंट्स करने पड़ेंगे जो कि मेरे सर्वाइवल के चांसेस को इंक्रीज करे। And it is all about the survival, right? All about the survival. So there are multiple mechanisms for the adaptation among the species. The very first mechanism is what we call as physical adapt, physiological adaptation. Physiological adaptation, physiological adaptation के अंदर तीन तरीके होते हैं। थर्मोरेगुलेशन, नाम से ही स्पष्ट है, टेम्परेचर का रेगुलेट, रेगुलेशन। ऑस्मोरेगुलेशन यानी कि वाटर और सॉल्ट का रेगुलेशन। थर्ड इज मेटाबॉलिक, यानी कि हमारी जो मेटाबॉलिज्म है उसको कंट्रोल करना। बिहेवियरल, जिसमें आप माइग्रेशन देखेंगे, hibernation, social behaviour, morphological and reproductive, ये different different type of adaptation है। इनको हम डिटेल में समझने की कोशिश करते हैं। इतनी जल्दी समझ में आएगा, मजा आ जाएगा। फिजियोलॉजिकल अडेप्टेशन, मेरी फिजियोलॉजी, मेरी आंतरिक जो, अ, क्रियाएं हैं उनको अगर मैं देखूं, मेरे को पता है कि अगर मुझे गर्मी लग रही है तो मैं स्वेट करूंगा। Sweating is one of the physiological adaptation. Sweating के कारण क्या होता है, जब वो टेम्परेचर को रेगुलेट करती है। थर्मोरेगुलेशन का मतलब क्या है? थर्मोरेगुलेशन का मतलब मेरे दोस्तों सिर्फ और सिर्फ टेम्परेचर को रेगुलेट करना ही है। मैं टेम्परेचर को कैसे रेगुलेट करूंगा? मुझे गर्मी लग रही है, पसीना आया, पसीना जब हल्का सा सूखेगा, इवेपोरेट होगा, तो इवेपोरेशन कॉजेज कूलिंग। अचानक से किसी बंद कमरे में गर्मी में बैठे हैं और थोड़ा सा भी पंखा चल जाए, you will feel the sigh of relief. जबकि एसी में बैठे रहेंगे तो गर्मी में, गर्मी लगेगी पंखे में जाने पे, ये है टेम्परेचर का रेगुलेशन। ऐसा स्वेटिंग होना और ऐसे जो काम है वो मैमल्स करते हैं, ह्यूमंस करते हैं। रेप्टाइल सब कैसे करता है अपने टेम्परेचर को मैनेज? रेप्टाइल के साथ बड़ी समस्या है, उसको जब ठंड लगती है तो वो बाहर आ जाता है सूरज के सन बाथ लेने, जब उसको गर्मी लगती है वो पानी के अंदर चला जाता है। This is what the regulation mechanism, basking जो करता है reptile, that is also the aspect of the thermoregulation. Osmoregulation, osmoregulation का मतलब क्या होता है? अब मछली है, सारा दिन भर समुद्र में है, पानी पीती रहेगी समुद्र का, तो सारा सॉल्ट इकट्ठा हो जाएगा, कहां लेके जाएगी इतना नमक है, और इतना नमक कहां लेके जाएगी, कैसे मेंटेन करती है नमक अपने बॉडी के अंदर? क्योंकि मछली के अंदर ग्लैंड्स हैं जो कि सॉल्ट को सिक्रेट करते रहते हैं। वो जो ग्लैंड्स होते हैं, वो स-, अ, जो, अ, शार्क्स हैं, वो सॉल्ट सिक्रेटिंग सेल्स होती हैं, उनके अंदर ग्लैंड्स होते हैं, उनके अंदर सेल्स होते हैं जो सॉल्ट को सिक्रेट करते हैं, अडेप्ट कर लेती है, सर्वाइवल चांस बढ़ गया, नहीं तो मर जाती। अब मैंग्रोव है, मैंग्रोव के अंदर ऐसा क्यों, क्यों है कि मैंग्रोव्स हमेशा खारे पानी में ही पैदा होता है, खारे पानी में ही ग्रो कर रहा है? क्योंकि उसके अंदर, उसकी रूट्स में, उसकी लीव्स में सॉल्ट सिक्रेटिंग ग्लैंड्स हैं जो कि सॉल्ट को बाहर निकाल देती हैं। भाई सॉल्ट जैसे ही बाहर जाता है वैसे ही वो मैंग्रोव स्टेब्लिश कर जाता है, क्योंकि उसको पानी मिल गया, राइट। अब आता है थर्ड, इसको बोलते हैं osmoregulation. Third is metabolic adaptation. अब देखो, मेरे को पता है कि भाई खाना बचा है कम, भूख लगी है और आगे खाना नहीं मिलने वाला, तो मैं क्या करूंगा, मैं अपनी एक्टिविटीज को कंट्रोल करूंगा। मैं सोचूंगा कि अपनी मेटाबॉलिक रेट को कम कर दूं, सो जाऊं, इनएक्टिव स्टेट में चला जाऊं। इनएक्टिविटी जब चला, इनएक्टिविटी स्टेज में चला जाऊंगा, क्योंकि मुझे पता है रिसोर्सेस कम है और लंबा सर्वाइव करना है, इसको बोला जाता है मेटाबॉलिक अडेप्टेशन। मैं अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटीज, जो मेरे खाने की पाचन क्रियाएं हैं, उनको मैं इस तरीके से एडजस्ट करने की कोशिश करूंगा ताकि मैं बा-, ज्यादा लंबे समय तक सर्वाइव कर सकूं। ऐसा देखा जाता है पोलर बियर के अंदर। भाई क्यूट सा एनिमल है, इतना बड़ा एनिमल, छोटे-छोटे इसके कान हैं, छोटे-छोटा नाक है, और इस इतने बड़े एनिमल के अंदर what is the problem? The problem is इतनी ठंड जब होती है, पोल रीजन में रहता है, ठंड बहुत है, जब बहुत ज्यादा ठंड होती है तब ये पोलर बियर एक आइस के अंदर अपना मुंह डाल के और सो जाता है। भाई कहता है कि कोई लेना देना ही नहीं है दुनिया से, अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी सिग्निफिकेंटली डिक्रीज कर देता है, खत्म कर देता है। इसी को हम बोलते हैं इसी को हम बोलते हैं मेटाबॉलिक एडेप्टेशन, ठीक है। इसको हम हाइबरनेशन भी कहते हैं, इसको हम हाइबरनेशन भी कहते हैं, ठीक है। और अगर ये मैं हाइबरनेशन और एस्टिवेशन जो दो वर्ड लिखे हैं इनको डिटेल में अभी समझाता हूं, ध्यान से समझना। ये तो तीन फिजियोलॉजिकल एडेप्टेशन हो गए, थर्मोरेगुलेशन टेम्परेचर रेगुलेट करना, ऑस्मोरेगुलेशन सॉल्ट मेंटेन करना, मेटाबॉलिक एडेप्टेशन अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी को मेंटेन करना। अब देखो हाइबरनेशन क्या होता है। हाइबरनेशन का मतलब है कि आपने ये जो प्रोसेस है hibernation, this process is the process of of winters. Winter के अंदर, विंटर के अंदर जब कोई भी एनिमल स्टेट ऑफ इनएक्टिविटी को, स्टेट ऑफ इनएक्टिविटी को अचीव करता है और जानबूझ के सो जाता है, क्योंकि उसको पता है खाना नहीं मिलेगा, सो गया, अपनी मेटाबॉलिक एक्टिविटी को सिग्निफिकेंटली रिड्यूस कर दिया ताकि अपनी एनर्जी को कंजर्व कर सके। ये प्रोलॉन्ग्ड डोरमेंसी है। प्रोलॉन्ग्ड डोरमेंसी, डोरमेंसी मतलब अब कोई काम नहीं करना, शांति से बैठे रहना है, प्रोलॉन्ग्ड डोरमेंसी, ठीक है। अब ये जो प्रोलॉन्ग्ड डोरमेंसी है विंटर की है तो उसे हाइबरनेशन कहते हैं। उसे हम क्या कहते हैं? हाइबरनेशन। कब की है? विंटर की है। तो करेगा कौन? पोलर बियर करेगा। जनरली, जनरली जो पोलर बियर हैं और बर्ड्स हैं वो ये काम करते हैं। वार्म ब्लडेड और कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स, बर्ड्स और मैमल्स जो हैं वो, और कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स भी, स्नेक हो गया, रेप्टाइल्स हो गया, वो भी ऐसे काम करते हैं जब ठंड उनको लगती है। अब एस्टिवेशन की बात आती है। एस्टिवेशन और हाइबरनेशन में फर्क यह है, दोनों सेम है, स्टेट ऑफ डोरमेंसी। यहां पे भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी कम है, यहां पे भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी कम है, बस एस्टिवेशन होता है जब आपको यहां पे हाइबरनेशन कब कर रहे थे आप? विंटर में। यहां पे आपको किससे बचना है? समर्स से बचना है। ड्राइनेस है, बिल्कुल हॉट एरियाज आने वाले हैं, अब खाना मिलेगा नहीं, क्या करें? जो भी मेटाबॉलिक एक्टिविटी है वो अपने अंदर रखो, कोई काम मत करो। काम करोगे पसीना आएगा, थकोगे, फिर खाना ढूंढोगे, खाना मिलेगा नहीं, निपट जाओगे। इसलिए चुपचाप कोई पेड़ की छाया ढूंढो, बैठ जाओ, सो जाओ और ना उठो, ना उठो। बढ़िया, एक तो आराम मिलेगा, खाना बचा रहेगा, भागना पड़ेगा नहीं, वो है एस्टिवेशन। और ये कौन, किसको रिक्वायरमेंट होती है इनकी? जो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स। इसीलिए आपको इंसेक्ट्स, फ्रॉग्स और स्नेल्स, इंसेक्ट, फ्रॉग और स्नेल, ये सारे ऐसा काम करते हैं। इनको हम हाइबरनेशन और एस्टिवेशन के नाम से जानते हैं। अब आते हैं बिहेवियरल अडेप्टेशन। बिहेवियरल अडेप्टेशन बहुत ही आसान है, माइग्रेशन। अगर मान लो आप साइबेरिया के बारे में जानते हैं तो आपको पता होगा वहां पे ठंड बहुत पड़ती है। ठंड के दरमियान जो वहां के पंछी हैं, जो वहां पे पक्षी हैं, वो क्या करते हैं, एक वहां पे कोई भी किसी भी तरीके की किसी भी तरीके की वो जो पक्षी हैं जो रिप्रोडक्टिव एक्टिविटी है उसको परफॉर्म नहीं कर पाते। इस वजह से उस ठंड से बचने के लिए वो अपने एरिया से माइग्रेट करते हैं और माइग्रेटरी बर्ड्स बनके किसी दूसरी जगह पे आते हैं जहां पे टेम्परेचर की कंडीशन कंपैरेटिवली उनके लिए उनके लिए कंड्यूसिव है। जैसे बटरफ्लाई है, एक मोनार्क बटरफ्लाई पूरे नॉर्थ अमेरिका में मैक्सिको से लेके और अमेरिका तक ट्रेवल करती है। क्यों? क्योंकि इस बटरफ्लाई को माइग्रेशन इसलिए पसंद है क्योंकि जब भी कंडीशंस इनके अगेंस्ट होंगी they will migrate from that condition. ये उनका क्या है, एक अडेप्टेशन, बिहेवियरल अडेप्टेशन है। हाइबरनेशन एंड डोरमेंसी मैं आपको पहले ही बता चुका हूं। सोशल बिहेवियर, अब देखो सबने क्या करना है, सर्वाइव करना है। सर्वाइव करने के लिए अपने अपने बिहेवियर देखो। कभी चींटी का बिहेवियर देखना, अकेले नहीं चलेगी, पता है खाना लाना बहुत मुश्किल है। कभी भी मधुमक्खी को देखना, अकेले नहीं होगी, पूरा का पूरा एक छत्ता होगा। कभी भी आप एनिमल्स, हाथी को देखना, हाथी भी एक झुंड में चलेगा। क्यों? ये उनका सोशल बिहेवियर है, ताकि वो क्या करें, एक सोशल बिहेवियर में कोऑपरेट करते हुए, कम्युनिकेट करते हुए ज्यादा से ज्यादा अपने सर्वाइवल के चांसेस, क्योंकि अटैक हो सकता है उससे भी बचेंगे, खाना अच्छा मिल जाएगा, जब सारे एक साथ चलेंगे, कोऑपरेट टू डोमिनेट वाली सिचुएशन है। That is the social behaviour. और अफ्रीका में अगर आप देखोगे तो जब एलिफेंट चलता है तब एलिफेंट को लीड करने वाली एक महिला एलिफेंट होती है, फीमेल एलिफेंट होती है, जो उन्हें उस ग्रुप को लीड करती है, ठीक है, और पूरा का पूरा झुंड एक साथ चलता है। विमेन एम्पावरमेंट का सबसे बेहतरीन एग्जाम्पल आपको यहां पे दिखाई देगा। बिहेवियरल एडेप्टेशन के बाद आता है मॉर्फोलॉजिकल। मॉर्फोलॉजिकल का मतलब है आपका जो शारीरिक रूप है उसके अंदर क्या एडेप्टेशन है। आप देखना कभी कैमोफ्लॉज करना, कैमोफ्लॉज करने का मतलब है कि आपने कैमोफ्लॉज कर लिया, मतलब आप, आपने अपने शरीर पे कुछ ऐसा पैटर्न डेवलप कर लिया जिससे आप छुप जाएंगे। अगर मान लो ऐसा आप कर लेते हैं तो आपको कोई देख नहीं पाएगा। इसीलिए आपको समझ में आता है कि कुछ ऐसी स्पीशीज होती हैं, जैसे आपको मैं <clears throat> एक स्नेक दिखाता हूं, लेट मी शो यू, जो कि राजस्थान के अंदर, राजस्थान के अंदर आपको दिखाई देगा। और पावना स्नेक, पता नहीं यहां पे ये लोकल नेम मैं लिखने की कोशिश कर रहा हूं, क्या पता ये सर्च कर पाए। यस, ऐसे कैसे नहीं करेगा, हमने ढूंढा है। अब देखो इस स्नेक को जब आप देखेंगे तब आप जान पाएंगे कि राजस्थान के अंदर जो थार है, थार में मिट्टी का कलर यही है। जब मिट्टी का कलर यही है तब आपको इस स्नेक का कलर क्या है, एकदम कैमोफ्लॉज करता हुआ दिखाई देगा। क्यों? क्योंकि इन्होंने पैटर्न डेवलप किया, अदरवाइज मारे जाते। ये एक एस्पेक्ट है जो आपको समझ में आना चाहिए, राइट। सो आ जाएं यहां पे, जब हम बात कर रहे हैं मॉर्फोलॉजिकल अडेप्टेशन की, ये कोई कलरेशन पैटर्न है जो अलाउ करता है उनको बचने के लिए उनके प्रीडेटर से, या जब इनको खुद को शिकार करना है तब भी शिकार कर लेगा। जो स्नेक मैंने दिखाया है ये इतना खतरनाक है, ये कभी काट के नहीं मारता। ये जब भी आप किसी भी अपने शिकार के पास जाएगा तब जब ये सांस भी लेगा, सांस लेते जो इसका भाप आएगी ना, वहां पे भी इतना जहर है कि मर जाएगा आदमी, है ना। तो ये है अब नेचर का गेम। उसके बाद बट सांप भी जरूरी है हमारे इस नेचर में, क्योंकि इंसेक्ट्स को कंट्रोल करने का काम भगवान ने सांपों को दिया है। इसीलिए तो हम कहते हैं कभी भी किसी भी जगह पे जहां पे बहुत ही बंद कमरा होता है, उस बंद कमरे के अंदर अगर मान लो बहुत ज्यादा कूड़ा कबाड़ पड़ा है तो वहां पे सांप के आने की पॉसिबिलिटी ज्यादा होती है। उसका कारण यह है क्योंकि इंसेक्ट्स को कंट्रोल करने का जो काम नेचर ने दिया है, that is given to the snake, and snake will come to clear those insects. So everyone in this nature has their unique role to play, right? Let's come back and talk about the another adaptation, that is structural. अब अगर मैं अपनी गर्दन से इतने बड़े पेड़ को खाने की कोशिश करूंगा तो नहीं खा पाऊंगा। इसका स्ट्रक्चरल एडेप्टेशन का फाइनेस्ट एग्जाम्पल है जिराफ, जिसने अपनी, जिसने उस रीजन के रिसोर्सेज को एक्सप्लॉइट करने के लिए अपना स्ट्रक्चरल एडाप्टेशन किया, अपनी जो, जो गर्दन है, जो नेक है, उसको लंबा कर लिया। That is structural adaptation. फिर आता है अपेंडेजेस एंड ऑर्गन्स। अब खुद सोचो, बर्ड्स हैं, उनको उड़ने के लिए, उड़ना था तो उनको क्या चाहिए, पंख चाहिए ना, विंग्स चाहिए। जो फिंचेस हैं उनको पेड़ से कुछ, आ, कुछ निकालने के लिए चोंच चाहिए। ईगल को, वल्चर को अगर आपने देखा होगा तो वल्चर को अगर आप देखो तो पता लगेगा कोई भी डेड, कोई भी डेड, अ, क-, आपको कोई, अ, क्रिएचर दिखाई देगा, उसके ऊपर वल्चर क्या करेगा, उसको चुन चुन के खाएगा। वो चुन चुन के क्यों खा रहा है, कागा रे खागा, है ना, आपने वो सुना होगा गाना, <clears throat> कागा रे कागा मोहे इतनी, अ, अरस अरज, अ, मोहे चुन चुन दे खइयो मांस, खाइयो ना दो नैना मोहे, है ना, ऐसा कुछ गाना है जो मुझे याद आ रहा है। वो चुन चुन के खाना है ना उसने, तो वो उसको बीक चाहिए। वो बीक क्यों चाहिए, क्योंकि अपेंडेजेस एंड ऑर्गन्स चाहिए, ठीक है। फिर आता है रिप्रोडक्टिव एडेप्टेशन, जिंदा रहने के लिए रिप्रोडक्शन, आगे सर्वाइवल के लिए रिप्रोडक्शन, अपनी लीनिएज के लिए रिप्रोडक्शन चाहिए। अब हमें तो पता है कि रिप्रोडक्शन ह्यूमंस के अंदर वो ब्रेन, वो समझ आ गई कि रिप्रोडक्शन कैसे होगा और किस तरीके से होगा। अब ऐसी ही कुछ पर्टिकुलर तरीके रिप्रोडक्टिव एडेप्टेशंस फ्लावर्स में भी हैं। अब फ्लावर क्या करते हैं, खुद के ब्राइट, खुद को जो कलर है वो ब्राइट कर लेते हैं ताकि वो अट्रैक्ट करेंगे कि कोई पंछी आए, उनके पोलन ग्रेन्स ले जाए और पोलिनेटर ले जाए और क्या कर दें, रिप्रोडक्टिव सक्सेस कर दें। जैसा कि हमने बात किया था पहले, जो कि तितलियां क्यों आती, क्योंकि ब्राइट कलर्स फ्लावर इसीलिए तो करते हैं, बीज एंड बटरफ्लाइज अट्रैक्ट होती हैं कलरेशन से, इसीलिए फ्लावर्स को, अ, रिप्रोडक्टिव सक्सेस मिलती है। फिर आता है, अ, कॉर्टशिप रिचुअल। कॉर्टशिप रिचुअल का मतलब है कि ये कोई ऐसा बिहेवियर शो करते हैं जब आ, मतलब देखो अट्रैक्ट करने के तरीके हैं। अब मेट्स को अट्रैक्ट करने के लिए पीकॉक क्या करता है, अपना एक अलग बिहेवियर शो करेगा। जैसे कुछ ऐसे एनिमल्स हैं जो कि कुछ सेंट रिलीज करते हैं जिससे जो फीमेल होता है उसको पता लग जाता है कि now they are calling for the mating. So that is how they are, this is termed as courtship ritual. Parental care से भी, पेरेंटल केयर से भी आप रिप्रोडक्टिव सक्सेस करते हैं, क्योंकि आपको पता है जब तक आपके बच्चे बड़े नहीं होंगे वो कैसे रिप्रोडक्टिव सक्सेस को अचीव करेंगे। तो आपको नेस्टिंग करना, उसके साथ साथ <clears throat> वो इन्वेस्ट करते हैं नेस्टिंग में, फीडिंग में, प्रोटेक्टिंग में अपने ऑफस्प्रिंग की, ताकि रिप्रोडक्टिव सक्सेस को अचीव कर सके। This is what we call as adaptation. और जो मैंने आपको ये चार पे दो पेजों में बताया है, believe me my dear friends, वो यहां पे आपको कम से कम, कम से कम नहीं तो ये स्टार्ट होता है अडेप्टेशन आपका यहां से। Adaptation begins with this 61 and thermoregulation, social behaviour, और एक एक वही चीज है जो मैंने आपको बताई है, वो चलेगा 73 पेज तक, ठीक है। अब यहां पे आता है सेवेंटी फोर्थ नंबर पेज। बस उससे पहले एक और चीज है जो मैं बताना चाहता हूं, that is what we call as, यहां पे लिखी हुई है होम्योस्टेसिस। होम्योस्टेसिस, ये होम्योस्टेसिस क्या होता है? जैसे मैंने अडेप्टेशन, बिहेवियरल अडेप्टेशन बताया, होम्योस्टेसिस का मतलब है कभी भी आप किसी भी समय पे अगर इक्विलिब्रियम की कंडीशन में आना चाहते हैं तब उसे हम होम्योस्टेसिस कहते हैं। Coming to the condition of equilibrium, we call it as homeostasis. When I'm sweating, when I'm feeling very, very, uh, hot, तब स्वेटिंग होगा तो मेरे को इक्विलिब्रियम पोजीशन पे लाने की कोशिश करेगा। ऐसा ही एक कॉन्सेप्ट जेम्स ई लवलॉक ने दिया इकोलॉजिकल होम्योस्टेसिस का। इकोलॉजिकल होम्योस्टेसिस के इस कॉन्सेप्ट को मैं लेटर ऑन स्टेजेस में दोबारा भी समझाऊंगा, बस अभी इतना जान लें। इनका कहने का तात्पर्य यह था कि नेचर के पास कुछ ऐसे मैकेनिज्म्स हैं जिसके कारण नेचर खुद को वापस इक्विलिब्रियम स्टेज पर मेंटेन कर लाती है। जैसे कि अगर मान लो मैं यहां पे देखता हूं, जैसे जैसे टाइगर की पॉपुलेशन, जैसे जैसे डियर की पॉपुलेशन बढ़ती रहेगी तो नेचर को डर लगेगा कि पूरा ग्रासलैंड खाली हो जाएगा। इस वजह से साइमल्टेनियसली टाइगर की पॉपुलेशन भी बढ़ जाएगी, क्योंकि जब डियर की पॉपुलेशन बढ़ती जा रही है तो टाइगर की पॉपुलेशन भी बढ़ती जाएगी, जिसकी वजह से कंट्रोल हो गया, नेचर इक्विलिब्रियम में आ गई। अब डियर की पॉपुलेशन कम हो गई तो टाइगर सारे के सारे टाइगर हो जाएंगे तो नुकसान हो जाएगा, तो ऑटोमेटिकली टाइगर की पॉपुलेशन भी क्या होने लगेगी, कम होने लगेगी। ये नेचर ने एक बैलेंस क्रिएट किया है, नेचर का ये एक इक्विलिब्रियम सिचुएशन है, उसी इक्विलिब्रियम सिचुएशन को ही हम होम्योस्टेसिस के नाम से जानते हैं, जो कि आपको यहां पे दिखाई देगा।
This is homeostasis. जब हमारी बॉडी का टेम्परेचर ज्यादा हो जाता है तब हम क्या करते हैं, स्वेट करते हैं, वैसोडाइलेशन, हमारी जो ब्लड वेसल्स हैं उनको डायलेट कर लेते हैं, है ना, ताकि हम बहुत अच्छे से, बहुत अच्छे से अपनी बॉडी के टेम्परेचर को मेंटेन कर सकें। तो coming back to the situation of equilibrium is homeostasis. और नेचर का होम्योस्टेसिस जो कॉन्सेप्ट है, जिसको इकोलॉजिकल होम्योस्टेसिस बोला जाता है, इस हाइपोथेसिस को जो मैंने यहां पे लिखा है, इस हाइपोथेसिस को नाम दिया जाता है गाया हाइपोथेसिस। इसको नाम दिया जाता है गाया हाइपोथेसिस। और इस गाया हाइपोथेसिस, गाया हाइपोथेसिस नाम दिया जाता है इसको। और ये गाया हाइपोथेसिस ही है, ये गया हाइपोथेसिस ही है जिसकी वजह से जेम्स ई लवलॉक ने इकोलॉजिकल होम्योस्टेसिस की अवधारणा को जन्म दिया। चलिए लास्ट पार्ट हमारे इस सेगमेंट का, that is what we call as speciation. अब ये बहुत ही आसान सा पार्ट है जो हमने पहले भी डिस्कस किया है, और इस स्पीशिएशन के बाद हम, स्पीशिएशन के बाद हम कुछ छोटे-छोटे टॉपिक्स हैं जिनको डिस्कस करेंगे। तो within half an hour और so will be finishing it off, right. So सबसे पहले हम बात कर रहे हैं यहां पे स्पीशिएशन के अंदर। स्पीशिएशन, स्पीशिएशन का मतलब होता है डेवलपमेंट ऑफ और डेवलपमेंट ऑफ न्यू स्पीशीज। देखो सिंपल सी बात है, मैंने पिछली बार एक बात बोली थी आपको कि स्पीशिएशन क्या होता है, स्पीशीज क्या होता है। स्पीशीज वो होते हैं ऐसे ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म हैं, ऐसे ग्रुप ऑफ ऑर्गेनिज्म हैं जो कि आपस में, आपस में क्या कर सकते हैं, मेट कर सकते हैं, और उनका जो ऑफस्प्रिंग होता है, जो ऑफस्प्रिंग है वो फर्टाइल ऑफस्प्रिंग होता है, उन्हीं को हम क्या कहते हैं, स्पीशीज कहते हैं। अब एक सिंगल स्पीशीज से, एक सिंगल स्पीशीज से, सिंगल स्पीशीज से अगर मल्टीपल स्पीशीज का डेवलपमेंट हो जाए तो इस प्रोसेस को स्पीशिएशन कहेंगे। तब आपके जहन में एक बात आएगी कि सर कैसी बावली बात कर रहे हो कि एक स्पीशीज से, मतलब एक ग्रुप ऑफ स्पीशीज से ऐसे कैसे हो सकता है कि डिफरेंट स्पीशीज का जन्म हो। मैं कहता हूं एक छोटा सा एग्जाम्पल देने की कोशिश कर रहा हूं। मान लो कुछ एक ये एक ज्योग्राफिकल एरिया था, इस ज्योग्राफिकल एरिया में ये एक स्पीशीज सर्वाइव कर रही थी, ये एक स्पीशीज सर्वाइव कर रही है इस ज्योग्राफिकल एरिया के अंदर। अचानक से इस ज्योग्राफिकल एरिया के बीच में, ज्योग्राफिकल एरिया के बीच में एक रिफ्ट हो गया, रिफ्ट वैली का डेवलपमेंट हो गया, रिफ्ट वैली का डेवलपमेंट हो गया, और रिफ्ट वैली के डेवलपमेंट से दोनों अलग-अलग हो गए। ये जो स्पीशीज है ये दोनों का क्या हो गया, अलग-अलग हो गए, और इनके बीच में कौन आ गया, कोई एक जियोग्राफिकल बैरियर आ गया।
अब ये ज्योग्राफिकल बैरियर आ गया, उसके बाद क्या ये स्पीशीज कभी इनसे मेट कर पाएंगे? नहीं। ये ह्यूमंस तो है नहीं कि फ्लाइट लेंगे और चले गए, और ह्यूमंस तो है नहीं कि चढ़ गए और वापस पहाड़ पार कर लिया। अब जब ये धीरे धीरे इनकी, अब इनकी दोनों की एनवायरमेंटल कंडीशंस भी सेम, अ, अलग हो गई, इनके बीच में एक ज्योग्राफिकल बैरियर आ गया, क्या आपस में कभी ये मेट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। इसका मतलब जो ज्योग्राफिकल सेपरेशन है will lead to the reproductive separation, और जब ये रिप्रोडक्टिव सेपरेशन आने लगेगा तो धीरे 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 ये ऐसे हैं कि इनके जेनेटिक वेरिएशन होने लगेंगे और कभी भी ये आपस में मेट नहीं कर पाएंगे। इसका मतलब यहां पे अब किसका डेवलपमेंट हो जाएगा? दो डिफरेंट स्पीशीज का डेवलपमेंट हो जाएगा। खुद सोचो कि हिंदुस्तान की प्लेट जब यूरेशियन प्लेट से टकराने वाली थी, उस प्लेट के टकराने के बाद जो भी उस प्लेट पे, जो भी उस प्लेट पे, अ, और, अ, एनिमल्स थे या ऑर्गेनिजम्स थे, जब उसके बाद, जब उसके बाद पहाड़ बन गए, तब उसके इस साइड और उस साइड क्या स्पीशीज के बीच में ज्योग्राफिकल बैरियर आ गया? हाँ जी आ गया। क्या वो मेट कर पाएंगे? नहीं कर पाएंगे। इस तरीके के स्पीशिएशन को हम क्या कहते हैं? एलोपेट्रिक स्पीशिएशन, एलोपेट्रिक स्पीशिएशन। और यहीं से एक सबसे खूबसूरत अवधारणा आती है, वो ये कि आपने कभी सोचा भी नहीं होगा कि कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी जो कि अल्फ्रेड वेगनर ने दी थी, उस अल्फ्रेड वेगनर की कॉन्टिनेंटल ड्रिफ्ट थ्योरी से यही तो पता लगता है कि जब कॉन्टिनेंट्स ड्रिफ्ट हो गए, तो जब कॉन्टिनेंट्स ड्रिफ्ट हो गए तब हर कॉन्टिनेंट के ड्रिफ्ट होने से क्या डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज का डेवलपमेंट हुआ होगा। बिल्कुल सही बात है सर, क्योंकि जियोग्राफिकल आइसोलेशन आ गया, उस जियोग्राफिकल आइसोलेशन की वजह से रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन आया और उससे क्या हुआ, वो आपस में कभी मेट ही नहीं कर पाए and they will be developing the new species and hence we call it as speciation. So इसे बोला जाता है एलोपेट्रिक स्पीशिएशन। जब ये ज्योग्राफिकली आइसोलेटेड हो जाएं from the rest of the species due to the physical barrier, mountain, river और अदर जियोग्राफिकल फीचर्स, तब इनके अंदर जो जेनेटिक डिफरेंसेस एक्यूमुलेट होंगे, इस वजह से ये क्या होंगे, डिफरेंट डिफरेंट स्पीशीज बन जाएंगे। तो इसको बोला जाता है एलोपेट्रिक स्पीशिएशन, एलोपेट्रिक स्पीशिएशन। फिर आता है पेरीपेट्रिक स्पीशिएशन। सर एलोपेट्रिक और पेरीपेट्रिक में क्या फर्क है? छोटा सा फर्क है। मान लो एलोपेट्रिक में क्या होता है, जो ये डेवलपमेंट है, जो ये ज्योग्राफिकल बैरियर है, वो कंप्लीटली इसको आधी आधी पॉपुलेशन में, कंप्लीटली आधी आधी पॉपुलेशन में क्या करता, क्या करता है, डिवाइड कर देता है। अगर, अगर एलोपेट्रिक स्पीशिएशन है तो यहां पे बैरियर हो गया आधा आधा। अगर पेरीपेट्रिक है तो इसके अंदर ऐसा है कि 90% तो वही है, दस परसेंट अभागे थे जिनका जो, जो, जियोग्राफिकल सेपरेशन और आइसोलेशन हो गया, वो स्पीशिएशन क्या होगा, एलोपेट्रिक स्पीशिएशन होगा, और वो होगा peripatric speciation. So it is similar to the allopatric but involves a small population becoming isolated. किसी एक एज से स्मॉल पॉपुलेशन जो है वो क्या हुई है, अलग हो गई, उसको बोलते हैं हम पेरीपेट्रिक स्पीशिएशन। अब आता है दूसरा एक और पार्ट जिसको हम बोलते हैं sympatric, uh, sympatric speciation. Sympatric speciation का मैंने आपको एक एग्जाम्पल दिया था। जब आप गैलापागोस आइलैंड पे, मैंने पिछली क्लासेस में बताया था, इकोलॉजिकल निश जब अलग-अलग हो जाता है, इकोलॉजिकल निश जब अलग-अलग हो जाता है, तब ये निश अलग होने के कारण अलग-अलग बीक्स के रूप में डेवलप करते हैं। तो मैंने जो फिंचेस का एग्जाम्पल आपको दिया था वो एग्जाम्पल परफेक्ट एग्जाम्पल है। जब भी आप इकोलॉजिकल सेपरेशन करेंगे, जब कोई निश सेम हो जाएगा, पिछला लेक्चर देखेंगे एक सेकंड में समझ में आ जाएगा, निश ओवरलैप के अंदर गैलापागोस आइलैंड पे जब सबसे पहले <clears throat> अ, अ, जो डार्विन था वो अपनी फिंचेस को देख रहा था, तो उसको पता लगा कि एक पेड़ के ऊपर वाले भाग पे, एक पेड़ के नीचे वाले भाग पे, एक उससे नीचे वाले भाग पे, जो ऊपर वाले भाग पे उसकी बीक अलग होगी, जो बीच वाला भाग है उसकी बीक अलग होगी, जो नीचे वाला है उसकी बीक अलग होगी। और जब ये अलग-अलग काम करने लगेंगे तो आपस में कभी भी इकोलॉजिकल बैरियर की वजह से आपस में कभी भी क्या नहीं कर पाएँगे, मेटिंग नहीं कर पाएँगे, and will develop into the will develop into the new species. So habitat differentiation के कारण जो होता है उसको सिम्पेट्रिक स्पीशिएशन कहते हैं। और पैरापेट्रिक स्पीशिएशन वो है जो कि <clears throat> जब भी मान लो, मान लो किसी भी एक रीजन के अंदर इंटरब्रीडिंग इसलिए नहीं हो पाई क्योंकि Ecosystem के अंदर चेंज होने लगा। कुछ ऐसे सिस्टम्स, कुछ ऐसे, अ, ऑर्गेनिजम्स थे जो कि अपने एरिया से थोड़ा सा दूर चले गए, दूर जाते जाते वहाँ की Ecosystem की कंडीशन अलग हो गई, वहाँ पे ज्यादा मतलब ऐसा कोई ज्योग्राफिकल बैरियर उनके बीच में नहीं है, ज्योग्राफिकल बैरियर नहीं है, कोई भी ज्योग्राफिकल बैरियर नहीं है, बस उनके अंदर जेनेटिक डिफरेंशिएशन क्रिएट होने लग गया क्योंकि वो अपने एक झुंड से दूर हो गए, वो अपने एक झुंड से अलग हो गए, तो उनकी वजह से उनके अंदर क्या हो गया, एक रिप्रोडक्टिव बैरियर क्रिएट हो गया, that is parapatric speciation, that is parapatric speciation. So we are done with this. अब इसके अंदर कुछ एक रिलेटेड टॉपिक्स हैं जिनकी मैं बात करना चाहता हूँ, जैसे कि deep ecology and shallow ecology. What is this deep ecology? बहुत सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। डीप Ecology एक ऐसी फिलोसॉफिकल टर्म है जो कि एम्फसाइज करती है कि ह्यूमंस सिर्फ इस नेचर को अपने बेनिफिट के लिए ही ना सोचें, We are also the integral part of this entire, entire, entire ecosystem. We always see this uh, nature, we always see nature and we always try to separate this nature from, from our perspective. What we do is we see nature in a manner that it is going to give us the benefit only, nothing beyond than that. सिर्फ बेनिफिट देने के लिए है, रिसोर्सेज प्रोवाइड करने के लिए है और कुछ नहीं। जबकि ऐसा नहीं है। इसकी डीप अंडरस्टैंडिंग का मतलब यह है कि हम नेचर को हमारी लाइफ का, हमारी लाइफ का, हमारी सोसाइटी का और हमारे ह्यूमन सर्वाइवल का एक अभिन्न अंग माने। हम इसको एक की प्रिंसिपल इसका यह कहता है कि हम इगैलिटेरियनिज्म की ओर जाएं, जहां पे जो नेचर है, नेचर जो है वो हमारे लिए नहीं है, हम भी नेचर का ही पार्ट हैं। बस हम खुद को ये बात समझाएं कि जो भी विल्डरनेस एरियाज हैं, जो भी इकोलॉजिकल सिस्टम्स हैं, उनका सिर्फ इस्तेमाल ही नहीं करना है, उनको कंजर्व भी करना है, उनको डिग्रेड होने से बचाना भी है। That is the deep ecology. Shallow ecology क्या होता है? On the other hand, shallow ecology का मतलब है जब हम इसको एंथ्रोपोसेंट्रिक एनवायरमेंटलिज्म बोलें, एंथ्रोपोसेंट्रिक, ह्यूमन सेंट्रिक एनवायरमेंटलिज्म मतलब ये environment सिर्फ मेरे लिए है, मैं इसके सिर्फ रिसोर्सेज को एक्सप्लोइट करूंगा और अपना बेनिफिट उठाऊंगा। That is what we call as shallow ecology. इसी को हम क्या कहते हैं? शैलो ecology कहते हैं। तो यहां पे आप देख सकते हैं shallow ecologist may advocate for conservation measures and sustainable development, but their primary motivation is often maintained at human well-being rather than the protection of the nature for its own sake. अपने लिए खुद को सेंटर में रख के हम अगर इस नेचर को देखते रहेंगे तो definitely this nature is going to retaliate sometimes, और कभी जब ये नेचर रिटेलिएट करेगा तो we will not be able to, we will not be able to, uh, uh, save ourselves from the, uh, from the tenacity of what this nature, nature has in its womb. So we always try to seek one thing, वो ये है कि जब भी हम इस नेचर को, जब भी हम इस, uh, नेचर को, ecosystem को देखें तो हमारी समझ सिर्फ इसके रिसोर्सेज को एक्सप्लोइट करने की ही नहीं होनी चाहिए, रादर इसको कंजर्व करने की, रिस्टोर करने की और प्रोटेक्ट करने की भी होनी चाहिए। This is all about the ecosystem and ecology. There are certain chunks which are left in this chapter, and I left that deliberately just because of the fact that I'm going to cover that in the biodiversity, क्योंकि उनका direct linkage वहीं से है. So we will cover that, uh, cover that portion in the biodiversity segment. I hope you enjoyed the lecture. Thank you so much. Be with me for, with this series, and I know one fact that your static portion related to environment and ecology will be thoroughly covered. Stay tuned. Bye bye guys. Thank you.